हाय गाइस, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं Dr. Lokesh Bali और आज का जो टॉपिक है वो भारतीय तर्कशास्त्र या indian logic हम लोग सब मिलकर पढ़ रहे होंगे। तो स्वागत है भाई साहब आप सभी दोस्तों का, क्या हाल है? दर्शन शास्त्र, आस्तिक का मतलब क्या है, नास्तिक का मतलब क्या है, इन चीजों को हम बड़े डिटेल्ड और विस्तृत तरीके से आज के इस सेशन में पढ़ने का प्रयास करेंगे। बड़ा मजेदार और रोचक आज का हमारा ये इवेंट होने वाला है, आज का एक क्लास होने वाला है। चलिए, हिंदी हिंदू हिंदुस्तान, विनय तिवारी भाई क्या कहना चाह रहे हो विनय, पढ़ लो, ये नारे बाद में लगा लेना, क्योंकि हमारा देश किसी भाषा से बंधा हुआ नहीं है, हमारा देश किसी धर्म से बंधा हुआ नहीं है, हमारा देश में असंख्य भाषाएं बोली जाती हैं, उनका हम उतने ही इज्जत के साथ सम्मान करते हैं। हमारे देश में बहुत सारे धर्म हैं, वो सब बराबरी के हकदार हैं और हम सब उनकी उतनी ही इज्जत करते हैं जितनी हम अपने धर्म की इज्जत करते हैं। तो आप पढ़ने को सेंट्रिक करके इस क्लास में आओगे, ना कि नारेबाजी करने के लिए, ठीक है? ओके, तो इस चीज की समझ आपको अभी भले ही ना आए, लेकिन जब आप पढ़ जाओगे, लिख जाओगे, तो इस चीज को आप बेहतर समझ पाओगे। क्योंकि कहते हैं ना, विद्या ददाति विनयम, विनयम ददाति पात्रता। विद्या ही विनम्रता को जन्म देती है और ये विनम्रता ही आपको एक अच्छा इंसान बनाती है। तो ये है बंधु, आगे आ जाइए। चलिए, मैं ज्यादा कमेंट्स नहीं देख रहा हूं, लेकिन आप लगातार पढ़ने की कोशिश कीजिए। अब देखो, हमारे सामने बहुत सारे कथन आएंगे। आस्तिक क्या होता है, नास्तिक क्या होता है। मैं आपको आस्तिक समझाने वाला हूं, आस्तिक क्या होता है, नास्तिक क्या होता है। एक उदाहरण देकर मैं आपसे किसी चीज की शुरुआत करता हूं। देखो, इस क्लास में, इस क्लास को शुरू करने से पहले मैं आपको मेंटली प्रिपेयर करना चाहता हूं, आपको मानसिक रूप से तैयार करना चाहता हूं कि आपकी सोच क्या है और आपके विचार क्या है। क्योंकि ये जो टॉपिक है ना आज का, इसमें आपको बहुत ज्यादा डीप नॉलेज की आवश्यकता होती है। जब हम किसी भी प्रकार का वाद पढ़ते हैं, चाहे हम गांधीवाद पढ़ रहे हो, चाहे हम अंबेडकरवाद पढ़ रहे हो, चाहे हम अरस्तु को पढ़ रहे हो, चाहे हम लेनिन को पढ़ रहे हो, चाहे प्लेटो पढ़ रहे हो, अगर हम किसी की विचारधारा को पढ़ रहे हैं ना, तो विचारधाराओं को पढ़ने के लिए हमको उस काल वातावरण की चीजों को ध्यान में रखना पड़ता है। और जो इंसान आपको विचारधारा पढ़ा रहा है उसको बहुत, विचारधारा एक ऐसी चीज होती है जिसको आप एक सेकंड में नहीं सीख सकते। विचारधारा को सीखने में हमको समय लगता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं कुछ बेसिक और अच्छी चीजों की।
नीतू क्लास में दिखने की जरूरत नहीं है, मैं आपको जो मैं जिन शब्दों को मैं बोलूंगा उन शब्दों पर ज्यादा ध्यान देना। क्लास में आपको ज्यादा देखने की आवश्यकता नहीं है, मैं जो बोलूं उनको ध्यान रखना, क्योंकि मैं आज की क्लास में आपको सारी चीजें समझाने वाला हूं। ईवा अच्छी है, एकदम बढ़िया है। चलिए, अगर आपको सारी चीजें पसंद आ रही हैं तो एक बार वीडियो को लाइक कर दो और फिर हम एक बार चीजों की शुरुआत करते हैं। वीडियो बहुत कम लोगों ने लाइक किया। चलो एक उदाहरण के माध्यम से हम क्लास की शुरुआत करते हैं। चलो एक सोचते हैं कि कभी-कभी आपने सोचा होगा कि कोई ट्रेन जा रही है, ट्रेन जा रही है और कई बार क्या होता है, ऐसी घटनाएं होती हैं कि कोई ऐसी महिला बैठी है ट्रेन में जिनको प्रसव पीड़ा है, यानी कि वो एक बच्चे को जन्म देने वाली है कुछ ही दिनों में, और वो ट्रेन में सफर कर रही हैं। उनका थोड़ा-थोड़ा पेट दर्द हुआ और वो टॉयलेट में गई पेशाब करने के लिए, नित्य कर्म के लिए, और एकाएक ऐसी प्रकृति की घटना हुई कि जो बच्चा है उसी समय बाहर आ गया और जो गाड़ी का जो डिब्बा होता है उसके, आ, उसमें जब एक छिद्र होता है टॉयलेट लेटरिन का, उसमें से वो नीचे निकल गया। अब ऐसी घटना को सोचकर आपके मन में क्या आएगा? हे भगवान, तो कितना निर्दयी है, एक छोटे सा बच्चा नीचे गिर गया। अब आप सोचो कि इतनी ट्रेन की स्पीड चल रही है, तकरीबन 150 की स्पीड से कोई ट्रेन चल रही है, और 150 की स्पीड से अगर कोई मासूम बच्चा जिसकी उम्र अभी कुछ सेकंड पहले ही पैदा हुआ है और वो ट्रेन से निकलकर नीचे पटरियों में जा गिरे, पटरियों में गिर जाए, वो बच्चा मरेगा या बचेगा? आप मुझे ये बताओ। 150 की स्पीड से आप और मैं अगर ट्रेन से गिर जाएं तो हम भी मर जाएंगे। अब मुझे बताओ, अगर कोई बच्चा नीचे गिर गया तो ट्रेन की ददड़ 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 वैसे ही मर जाएगा, उसकी उतनी इतनी स्पीड से चलती है ट्रेन, और उसको चोट भी लगी होगी, क्या वो मरेगा या बचेगा? मेरे सवालों का कोई जवाब नहीं है सर आपके पास। गुड, क्या सवाल कर दिया भाई महाराज ऐसा। अगर बेटा ढंग का सवाल नहीं हुआ ना तो आज क्लास में आज के बाद दिखेगा नहीं मुझे।
आप किस कॉलेज में पढ़ाते हो? ये सवाल इतना महत्वपूर्ण है ए भाई कि चलती हुई क्लास का तुम समय ले रहे हो, इतना व्याकुल हो रहा है ए भाई, इतना व्याकुल हो रहा है कि मैं किसी चीज को, टॉपिक को समझाने के लिए लगा पड़ा हूं, तेरा इस चीज पर ध्यान नहीं है। अब तुम मुझसे पूछेगा कहां पढ़ा हो, कहां नौकरी की है, कहां से पीएचडी किया है, कहां से क्या किया है, तो मैं इन चीजों का जवाब देने के लिए नहीं बैठूंगा। मैंने इसके लिए पर्सनल वीडियो बना रखे हैं, आप सर्च करना doctor Lokesh Bali PhD university, मैंने यूनिवर्सिटी के बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं। Doctor Lokesh Bali classroom teaching, मैंने यूनिवर्सिटी के ही वीडियो बना रखे हैं जहां पर मैं, आ, बच्चों ने वीडियो शूट कर करके मेरे डाल रखे हैं, आपको यूट्यूब पर इजीली मिल जाएंगे। पर उद्देश्य तुम्हारा पढ़ने का होना चाहिए, ठीक है। ये क्वेश्चन क्लास में नहीं, शुरू करते हैं। सवाल मैंने आपसे किया है, देखो ऐसा है, आप सुनो पहले इस चीज को, ये लॉजिकल रीजनिंग ना, लॉजिक की बात हो रही है, इसी को कहते हैं तर्क और इसी को कहते हैं कुतर्क, इसी को कहते हैं तर्क और इसी को कहते हैं कुतर्क। जब कोई चीज किसी फ्लो में चल रही है, कोई चीज को समझाया जा रहा है, अगर उस चीज से हटकर कोई बात पूछी जा रही है तो उसको कहते हैं कुतर्क, और अगर उसी दिशा में अगर हमसे बात की जा रही है तो उसको कहते हैं तर्क। तो इसी को साथ ही कुतर्क और तर्क की श्रेणी में रखा जाता है। इसी चीज को तर्क और कुतर्क कहते हैं। खैर वे दोनों मैंने ब्लॉक कर दिए हैं, वो अभी अभी क्लास में आएंगे नहीं, क्योंकि मैं कुतर्क वाले लोगों को वो नहीं करता हूं। आस्तिक वाला मेरा सवाल ये था कि ट्रेन चल रही है और ट्रेन में से कोई बच्चा गिर जाता है तो उनकी स्थिति क्या होगी, उनकी स्थिति क्या होगी, क्योंकि हमको विषय से नहीं भटकना है। आप अगर मेरे बारे में जानना चाहते हो तो गूगल करो doctor L O K E S H B L I, doctor Lokesh Bali, लिखो पीएचडी यूनिवर्सिटी, तो मेरे यूनिवर्सिटी के पीएचडी करने के दौरान बहुत सारे वीडियोज आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अगर आप जानते हो असिस्टेंट प्रोफेसर इन कॉलेज, ये सर्च करो तो आपको वहां पर भी कई सारे वीडियोज मिल जाएंगे। ये आप स्वयं डिसाइड करना। आ गया, ठीक है।
क्योंकि अब हम तर्क की बात करेंगे, तर्क के हिसाब से करेंगे। तो अब आपके मन में ये विचार आएगा कि कोई बच्चा अगर नीचे गिर गया है, अगर कोई नीचे गिर गया है तो इसका मतलब ये हुआ कि मर जाएगा। अब आप ये कहोगे कि दुनिया में ईश्वर है ही नहीं। अब आप ये कहोगे कि इस दुनिया में ईश्वर नहीं है। हाय, हैं, थोड़ा तबीयत खराब है ना, हाँ।
हाँ तो कर दी।
हंस रही है। ओके, तो आपके मन में दो विचार आएंगे, आपके मन में दो विचार आएंगे, इस दुनिया में भगवान है ही नहीं, कि एक छोटे से मासूम बच्चे ने क्या बिगाड़ा होगा तो उसको ट्रेन से नीचे गिरा दिया, भगवान नहीं है इस दुनिया में। आपके मन में ये विचार आएगा घटना को देखकर, क्योंकि आपके मन में जो विचार आएगा ना वो घटना जनित विचार है, वो घटना के आधार पर पैदा हुआ है। आपके मन में तुरंत ये विचार आएगा कि इस दुनिया में ना भगवान है ही नहीं, छोटे से बच्चे ने क्या बिगाड़ा उसका कि उसकी मृत्यु हो गई। और आपका ना भगवान नाम की संकल्पना से विश्वास उठ जाएगा। एम आई राइट? तो आप क्या हो जाएंगे, भाई मैं हो गया हूं नास्तिक, मैं नहीं मानता किसी भी भगवान को, मैं नहीं मानता। आपके मन में यह भावना जागृत हो जाएगी। लेकिन आपने कई बार ये पढ़ा होगा, कई बार ये सुना होगा कि चलती हुई ट्रेन में एक महिला को प्रसव पीड़ा हुई, नवजात शिशु को जन्म हुआ, जन्म के साथ ही वो पटरी पर गिर गया और वो जिंदा बच गया। ऐसी आपने कितनी घटनाओं का जिक्र सुना होगा, न्यूज़पेपर्स वगैरह में कहीं न कहीं पढ़ा होगा कि वो बच गया वो मासूम बच्चा। तो आपके मन में क्या भाव आएगा कि जो को वो ना, मतलब वो कहने की मार सके ना कोई, इस वाला भाग है जिसके साथ ईश्वर है उसको कोई कुछ बाल भी बांका नहीं कर पाएगा। तो आपका ईश्वर में विश्वास पैदा हो जाएगा कि यार तेरी लीला अपरंपार है, तू चाहे तो किसी को भी बचा सकता है, तू चाहे तो किसी को भी मार सकता है। राधे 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 राधे। आप इस समय क्या हो जाओगे? आस्तिक हो जाओगे, ईश्वर को मानने वाले। क्या हो जाओगे? मानने वाले हो जाओ हो जाओगे। इस समय क्या मानोगे? ईश्वर को मानने वाले हो जाओगे। क्या दोनों भाव आपके मन में पैदा हुए या नहीं हुए, मुझे ये बताओ।
जिसको राखे साइया मार सके ना कोई। हाँ बिल्कुल बिल्कुल यही वाली बात, भगवान होते हैं यही मन में आएगा। अब आप कौन से भगवान को मानते हो? देखो भगवान का मानना या नहीं मानना, अभी मैं पानी ले आता हूं तब मैं आपको बतलाऊंगा कि किस परिस्थिति में हम भगवान को मानेंगे। मेरी आवाज तो आ रही होगी क्योंकि मैं वायरलेस माइक से बात करता हूं, तो मैं अगर दूर भी चला जाता हूं यहां से तब भी मेरी आवाज बराबर आती रहती है। अब आपके मन में क्या भाव पैदा हुआ है कि ईश्वर है या नहीं है? आपको लगता होगा कभी-कभी कि इस दुनिया में ईश्वर है, और आपको ये लगता होगा कभी-कभी इस दुनिया में ईश्वर नहीं है। अगर मैं फिलोसफरों की बात करूं तो कोई भी व्यक्ति इस चीज को बिल्कुल प्रूफ नहीं कर पाया है कि भगवान नहीं है, और कोई व्यक्ति इस बात को भी प्रूफ नहीं कर पाया है कि भगवान है। यह बहुत बड़ा डिबेट का हिस्सा है, तो हम इस डिबेट पर नहीं जाएंगे, हम हमारे टॉपिक के अनुसार बात करेंगे। मजा आ रहा है पढ़ने में, समझने में? चलो मैं कमेंट का जवाब दे देता हूं। आसिफ पारिक कह रहे कि सर अर्जेंट रिक्वेस्ट है, सर इट्स रिक्वेस्ट प्लीज मेरा कमेंट पढ़ लीजिए, ये अर्जेंट है मेरे लिए, प्लीज आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं इसलिए। आसिफ पाठक, मैं पढ़ लेता हूं बेटा, लेकिन पढ़ते पढ़ाते हुए मेरे लिए ढूंढना भी बड़ा मुश्किल होगा आपका कमेंट्स को। आप, अरे बेटे आसिफ भाई दोबारा लिख दो ना, मेरे लिए कमेंट ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाएगा इतने सारे कमेंट्स में। आप बेटा दोबारा लिखो कमेंट, मुझे नहीं मिल रहा, आप दोबारा लिख दीजिए। चलिए ओके, आप जो बाद में क्लास में देख रहे हो ना, आप सब लोग कमेंट्स करो, मैं बाद में रीड करता हूँ। एक एसी चला देता हूँ, गर्मी हो रही है यार काफी। कहाँ गया रिमोट?
शुरू करें? ओके। तो भारतीय दर्शन शास्त्र की हमको आवश्यकता क्यों पड़ी? कुछ दिन पहले इस टॉपिक को क्यों ऐड किया? आपने देखा होगा कि भारतीय दर्शन शास्त्र को बहुत कम शिक्षक ही पढ़ाते हैं, पढ़ाते नहीं है, क्योंकि इसको पढ़ाने के लिए ना बहुत डायमेंशन की नॉलेज की आवश्यकता होती है। केवल एक चीज की जा, जानकारी नहीं होती है। अगर आपको बहुत सारी चीजों की जानकारी है तब आप एक छोटी सी चीज बता पाओगे। ये ही होता है लॉजिक। इसलिए भारतीय दर्शन शास्त्र को पढ़ाने में बहुत सारे लोग कतराते हैं, खासकर एनटीए नेट के Paper-1 के लिए। अब देख, भारत में भारतीय लॉजिक को क्यों लाया गया? जैसे कि मान लो कोई एक चीज है, ये चश्मे का निर्माण किया, मान लो किसी कंपनी ने इस चश्मे का निर्माण किया। दो चीजें हैं लॉजिक को सामने लाने के लिए। लॉजिक का मतलब क्या होता है, फिलॉसफी का मतलब क्या है, लॉजिक का मतलब, दर्शन का मतलब क्या है? दर्शन का मतलब है कि आप किसी चीज के बारे में क्या सोचते हैं, आप किसी चीज के बारे में क्या मानते हैं। एक उदाहरण से मैं चीजों को समझाने की आपकी यहां पर कोशिश करूंगा कि भारतीय दर्शन की आवश्यकता क्यों पड़ी, चार्वाक दर्शन की आवश्यकता क्यों पड़ी, मीमांसा दर्शन की आवश्यकता क्यों पड़ी, बौद्ध दर्शन की आवश्यकता क्यों पड़ी, जैन दर्शन की आवश्यकता क्यों पड़ी, और खासकर नेट के विद्यार्थियों के लिए क्यों पड़ी। यह चीज मैं आपको एक ओरल समझाने का प्रयास करूंगा। पहले मैं आपको फाउंडेशन आपके मन में बैठा रहा हूं और जैसे ही मैं वो फाउंडेशन को कंप्लीट कर दूंगा देन हम आगे बढ़ेंगे। चाहे क्लास कितनी भी लंबी हो जाए, हम आज ही के दिन पूरा indian logic complete करेंगे, बस आप बने रहना। आपके सामने एक उदाहरण है। आपने देखा होगा कि जब को जब किसान आंदोलन चल रहा था भारत देश में, जब किसान आंदोलन चल रहा था तो आपने पंजाब के एक गांव में, पंजाब के एक गांव में मकान के ऊपर एक ट्रैक्टर ट्रैक्टर को खड़ा हुआ देखा होगा। कितने लोगों ने देखा था? एक फोटो बहुत ज्यादा वायरल हुई थी, जो कोई किसान का घर था, किसान के घर के ऊपर फार्म ट्रक ट्रैक्टर नया एकदम उसको ऊपर तीसरे चौथे माले पर खड़ा कर रखा था। कितने लोगों ने एक ये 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 फोटो देखा है? जो इस क्लास को बाद में देख रहे हैं वो भी, और इस क्लास को जो अभी देख रहे हैं वो भी, ये दोनों से मेरा सवाल है। मैं आपको इंटरनेट के माध्यम से मैं आपको सवाल दिखाने का प्रयास करता हूं, मुझे एक सेकंड हुआ है और ये नया ट्रैक्टर है एकदम। अब इस फोटो को देखकर आप क्या सोचोगे, आपके मन में क्या भाव आएगा? अब हम एक उदाहरण के माध्यम से चीजों को समझने का प्रयास करते हैं। मान लो एक व्यक्ति है जिसका नाम है अमर, और एक व्यक्ति है जिसका नाम है समर।
अमर ने इस ट्रैक्टर को देखा और अमर के मन में भाव आया कि यार आजकल के लोग कितना दिखावा करते हैं, कितना दिखावा करते हैं, ट्रैक्टर कोई मकान के ऊपर खड़ा कर दिया, इतना बहुत इतराते हैं। अरे बहुत लोगों के पास पैसे हैं, तुम्हारे पास अकेले के पास पैसे नहीं है। अमर ने यह सोचा अपने मन में, इतना दिखावा किस चीज का, मकान के ऊपर ट्रैक्टर खड़ा कर दिया, लोग तो हलों से खेत जोतते हैं, इनके पास पैसों की कमी नहीं है, ट्रैक्टर इन्होंने यहां खड़ा कर दिया। मतलब अमर की सोच इस ट्रैक्टर को देखकर, इस घर के इस घर के ऊपर रखे हुए ट्रैक्टर को देखकर अमर के मन में यह सोच आई कि कितना ज्यादा दिखावा कर रहा है ट्रैक्टर का, कितना ज्यादा दिखावा कर रहा है। ठीक, यानी कि अमर का अमर का जो दर्शन है, दर्शन अमर का दर्शन ये कहता है कि ये व्यक्ति कितना ज्यादा दिखावा करता है और इसको पैसे की आवश्यकता नहीं है, ये किसान है ही नहीं, इसने ट्रैक्टर छत पर रख रखा है। ये अमर के विचार है। समर भी इसी रास्ते से जा रहा था और समर ने इस ट्रैक्टर को यहां पर खड़ा हुआ देखा। समर दो मिनट के लिए रुक गया। समर ने सोचा, वाह क्या बात है, क्या बात है कि लोग लाखों करोड़ों रुपए खर्च करके मकान की डिजाइन बनवाते हैं, तब भी इतना अट्रैक्शन नहीं पाते। इस बंदे ने कुछ लाख का ट्रैक्टर मकान के ऊपर खड़ा कर दिया, पूरे गांव में उसको ट्रैक्टर वाले के नाम से जाना जाता है। वाह क्या सोच है, क्या थॉट है, क्या आइडिया है, और क्या ऐसे किसान को सल्यूट है जिसने अपने माथे पर हल बिठाए और जो अन्न देता है उस ट्रैक्टर को बिठाए। यानी कि अमर की सोच और समर की सोच एक ही चीज को लेकर अलग-अलग है, है या नहीं है? एक ट्रैक्टर था ऑब्जेक्टिव, इस ट्रैक्टर के प्रति अमर की सोच अलग है और इसी ट्रैक्टर के प्रति समर की सोच अलग है। अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आपको समर की सोच अच्छी लग रही है या अमर की सोच अच्छी लग रही है? मुझे बताओ, आपको समर की पॉजिटिव सोच अच्छी लग रही है कि अमर की नेगेटिव सोच अच्छी लग रही है? आपसे पूछना चाहूंगा, बताओ। एक ही चीज के लिए दो लोगों की अलग-अलग राय है। अब आप कहोगे सर हमको तो समर की सोच अच्छी लग रही है क्योंकि मैंने इसको डिफाइन कर दिया, इसीलिए। यही है भारतीय दर्शन शास्त्र।
यानी कि यह अगर आपने ये चित्र को देखकर समझ लिया तो आप भारतीय दर्शन शास्त्र को समझ चुके हैं। बस यही है भारतीय दर्शन शास्त्र। भारतीय दर्शन शास्त्र यह कहता है कि अगर कोई काम को हम कर रहे हैं तो उस करने के पीछे हमारा थॉट प्रोसेस क्या है। बस काम खत्म। दर्शन शास्त्र की फाउंडेशन यहीं तक था। अब दर्शन शास्त्र को समझने का प्रयास कर, यानी कि दर, भारतीय दर्शन यह कहता है कि किसी भी कार्य को करने के पीछे का लॉजिक क्या था। जैसे बुद्ध लोग अगर कोई काम को करते थे तो बुद्धों की एक अलग आइडियोलॉजी थी। जैन लोग अगर कोई काम को करते थे तो जैन लोगों की एक अलग आइडियोलॉजी थी। चाहे वो चारवाक दर्शन हो, चाहे वो मीमांसा दर्शन हो, इन सब की एक अलग अलग आइडियोलॉजी है। लेकिन हर आइडियोलॉजी के पीछे एक मानक संदेश छुपा रहता है, एक अर्थ छुपा रहता है किसी काम को करने के लिए। अब यही आइडियोलॉजी है हमारा indian logic. अब आपके मन में बैठा बैठने लगी चीजें, क्या अब आपके मन में बैठने लगी चीजें कि एक्चुअली क्या है indian logic? क्या आपको बैठने लगी चीजें आपके मन में? मैं आपसे पूछना चाहूंगा गाइस, मन में अच्छा लगने लगा? सच बताओ ईमानदारी से। एक बच्चा मुझसे बार बार पूछ रहा है क्या आप इंस्टा चलाते हो? हाँ महाराज, मैं इंस्टा चलाता हूं। आप मुझे इंस्टाग्राम पर doctor L O K E S H B A L I के नाम से सर्च कर लो प्रभु, आप मुझे वहां पर फॉलो कर ले सकते हो। चलिए अब आ जाते हैं आस्तिक और नास्तिक वाली चीज के ऊपर। आप लोगों को मैंने आस्तिक और नास्तिक का एक ब्रीफ चीजें प्रोवाइड करवा दी कि अगर ट्रेन के नीचे अगर कोई बच्चा बच गया तो आप सोचोगे कि सब कुछ चीजें आस्तिक हैं। अब हम शुरू करते हैं शुरुआत से। आइए शुरुआत से शुरू करने का प्रयास करते हैं।
भारत का पुरातन न्याय दर्शन वेद आस्तिक नास्तिक ज्ञान के कई साधनों का एकीकरण है, इसलिए एक ही तत्व की चर्चा ज्ञान के सभी सा-, साधनों में अलग-अलग ढंग से की जाती है। मैंने थोड़ी देर पहले ट्रैक्टर का उदाहरण दिया, मैंने थोड़ी देर पहले ट्रेन से गिरने वाले बच्चे का उदाहरण दिया कि हम किसी चीज को अलग-अलग ढंग से उसकी चर्चा करते हैं। इसलिए सभी आप लोगों को समझने ज-, बहुत जरूरी है कि किसी चीज का प्रमाण, प्रत्यक्ष और अनुमान, उपमान शब्द को रखा जाता है, फिर भारतीय तर्कशास्त्र और ज्ञान शास्त्र के साधन की चर्चा की गई। एक उदाहरण के तौर पर देखो, मैं आपको लाइन टू लाइन नहीं पढ़ाऊंगा, ये सब चीजें आपको नोट्स में मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पर। मैं आपको समझाने का प्रयास करूंगा। देखो, ये मैं, ये मेरा फेवरेट, जब मैं यूनिवर्सिटी में इस चीज के ऊपर जब भी मेरा लेक्चर देने का, आ, का मुझे मौका मिलता है, खासकर इन टॉपिक्स पर, तो मुझे बड़ा मजा आता है इन चीजों को एक्सप्लेन करना। ये मेरा अपना व्यक्तिगत, आ, मैं तुमसे ये बात कह रहा हूं, मुझे, मुझे यूनिवर्सिटी में खासकर इन चीजों से संबंधित बड़ा आनंद आता है। एक चीज तुम समझने का प्रयास करो, कोई भी चीज सही है या गलत, उसके प्रति आपका प्रत्यक्ष होना, प्रमाणिक होना, उस चीज के उपमान सही होना बहुत मायने रखता है। फिर एक उदाहरण के रूप में आपको मैं समझाने का प्रयास करता हूं, क्योंकि यहां पर आपकी समझ विकसित होना बहुत जरूरी है। उदाहरण क्या है, सूचना क्या है, सबसे पहले सूचना सुनो आप। यहां पर आपके लिए सूचना है। मैं एक पेज लगा लेता हूं ताकि मैं इसको बेहतर तरीके से समझ पाऊं। आइए, हमको एक सूचना मिली। सबसे पहले सूचना क्या है, सूचना यह है, एक एग्जांपल देना हूं सूचना का। सूचना यह है कि नेट एग्जाम के फॉर्म आ गए हैं, ये सूचना है। कोई सूचना है, नेट एग्जाम के फॉर्म आ गए। आपका नाम क्या है, जैसे यहां पर कोई अंजलि नाम की लड़की है, ये क्या है, अंजलि है। अंजलि के दो दोस्त हैं, एक दोस्त का नाम है विमल, गुटका नहीं है, विमल गुटका नहीं है। एक दोस्त का नाम है क्या, अरुण।
जो विमल दोस्त है ना, ये थोड़ा फर्जी टाइप है। क्या है ये दोस्त, क्या है, फर्जी है थोड़ा सा। और ये ओके, कहां तक सुना था, कहां तक सुना था? ये वायरलेस माइक है, कल भी डिस हो गया, मैंने चार्ज नहीं किया। कहां तक सुना था यार, मैं इतनी अच्छी बात बताई थी आपको, कहां तक सुना था? मुझे यही पता नहीं कहां तक सुना था यार, कहां तक सुना था। वॉइस नहीं आ रही है सर, आवाज नहीं है सर, वॉइस नहीं है, हे प्रभु हे प्रभु हे प्रभु, कहां तक सुना था? स्टार्टिंग से नहीं सुने हैं सर, नहीं सुना, विमल तक सुना है। चलिए मैं इसको दोबारा से दोहरा देता हूं, आवाज अब आ गई है कि हमारे पास एक सूचना है, इसको समझो आप दोबारा से। हमारे पास एक सूचना है और वो सूचना सत्य है कि नेट एग्जाम के फॉर्म आ गए। एक लड़की है जिसका नाम है अंजलि, उसके दो दोस्त हैं, एक का नाम है विमल। विमल जो थोड़ा है ना वो लंपट टाइप का आदमी है, झूठा है, इधर उधर की बात करता है, शैतानी करता है, शैतान है एक तरीके से। अंजलि का एक दूसरा दोस्त है जिसका नाम है अरुण, समझदार है, ठीक है। विमल ने फोन किया अंजलि को, अंजलि सो रही थी, दोपहर का टाइम था। विमल वैसे भी परेशान करने के लिए एक तरीके से लाइन मारने वाली बात हो गई, वैसे भी फोन कर देता है। विमल ने फोन किया, अंजलि ने पहले फोन ही नहीं उठाया उसका। बार बार फोन करने के बाद उठाया कि यार क्या चाहता है ये आदमी, उठा तो लूं। तो इसका इसने फोन उठाया, सर आवाज नहीं आ रही है। कैसे नहीं आ रही आवाज? तो आ रही होगी वॉइस सर, आवाज नहीं आ रही क्या? आ रही होगी, आ रही है यार, आवाज तो आ रही है भाई साहब, अब आ रही है। ओके, तो क्या होता है कि ये विमल ने फोन किया और इसका उठाया नहीं, इसने कहा अंजलि अंजलि अंजलि, अरे अंजलि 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 ने कहा क्या हो गया, शांत रहे। अरे वो नेट के फॉर्म आ गए। अरे यार ठीक है, आगे तो भर देंगे, तू जा यार भाई फोन कर, रहने दे रहने दे। अंजलि ने इग्नोर कर दिया विमल को। थोड़ी देर बाद में अरुण का फोन आया, ऐसे ही हाय हेलो हुई, अच्छे से बात हुई। अरुण ने बताया कि अंजलि वो नेट के फॉर्म आए, और अरुण की बात अंजलि को तुरंत जम गई। मेरा कहने का उद्देश्य क्या है, सूचना एक ही थी, सत्य थी। विमल ने कहा तो अंजलि को बात जमी नहीं, अरुण ने कहा तो बात जम गई। भारतीय दर्शन शास्त्र यही है।
सोर्स डिपेंड करता है कि वो कौन से सोर्स से सूचना मिली है। हम कई बार निर्णय उस सोर्स के आधार पर भी करते हैं कि कौन से सोर्स से उसकी सूचना हमको प्राप्त हुई। यानी कि हमारा सोचने का जो नजरिया है, सोचने का जो तरीका है, वो सोच के आधार पर भी मिलता है। अब मैंने आपको जितने भी उदाहरण दिए हैं, क्या आपको अब चीजें बेहतर समझ आने लगी हैं? अब आने लगा है कि यार ये है indian logic, करेक्ट समझ आने लगा है, अंदर की बात समझ आने लगी है। उदाहरणों से एक बार ईमानदारी के साथ ओके कमेंट्स करके मुझे बताओ, आगे तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे। वेरी गुड। आइए अब हम आगे टॉपिक को पढ़ेंगे। उससे पहले मैं आपको बतला दूं कि नेट की जो एग्जाम है paper 1 और पेपर 2 दोनों के आधार पर होती है। मैं इस चैनल पर, जिसका नाम है Dr. Lokesh Bali, रोज रात्रि 9 बजे, मैं आपको टाइम चला देता हूं ऊपर डिस्प्ले पर, अभी टाइम नहीं चल रहा होगा, मैं टाइम चला देता हूं एक बार, ये, ये आपको टाइम दिख रहा होगा। आपको रोज रात्रि 9 बजे इस यूट्यूब चैनल पर paper 1 की क्लास मिल जाएगी। मैंने अभी से ये पढ़ाना आप लोगों के लिए शुरू किया है। देखो, मैं सबसे पहले बतला दूं कि यार मुझे यूनिवर्सिटी कॉलेज में पढ़ाते हुए या फिर एनटीए UGC NET के कई प्लेटफॉर्म पर पढ़ाते हुए मुझे कई वर्ष हो गए हैं। मैंने इस चैनल पर, ये जब मैंने चैनल बनाया था उस समय मैं पीएचडी कर रहा था। जब मैंने ये Dr. Lokesh Bali जो अपना चैनल था ना, ये, ये जब मैंने बनाया था उस समय मैं ना पीएचडी कर रहा था। पीएचडी की जो समस्याएं थी उसका समाधान किया करता था, या फिर कैसे प्रपोजल बनाते हैं, कैसे सिनॉप्सिस बनाते हैं, या नेट की तैयारी कैसे की जाती है, क्या-क्या चीज़ों का ध्यान में रखा जाता है, किताबें कौन सी अच्छी होती हैं, क्या तरीका रहना चाहिए, यानी ऐसे वीडियोज मैं इस चैनल पर बनाया करता था। लगभग 3 साल से मैं इसी प्रकार के वीडियोज बना रहा हूं इस चैनल पर। एकाएक दिन मैंने सोचा कि यार क्यों ना, आप लोगों की डिमांड रहती थी कि सर आप पढ़ाओ पढ़ाओ पढ़ाओ, क्योंकि मैं यहां नहीं पढ़ाता था, अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर पढ़ाता था। मैंने एक दिन बैठ ऐसे ही सोचा कि यार क्यों ना मुझे यहां पर पढ़ाना चाहिए, और एक शब्द याद आया मुझे, अर्जुना। तो मैंने आज से कुछ दिन पहले पहली बार इस चैनल पर क्लास लेने की सोची। मैंने तीन साल चार साल पुराना चैनल है, लगभग तीन लाख मेंबर है अपने चैनल पर, तीन लाख की फैमिली है। मैंने कभी इस चैनल पर पढ़ाया नहीं, पर जब से जिस दिन मैंने पहली बार एक क्लास ली थी, वो क्लास इतनी वायरल गई, पहली क्लास आज के दिन उसमें अस्सी हजार व्यूज हैं। जो मेरी अर्जुना बैच की जो पहली क्लास है गाइस, जो मेरी बैच अर्जुना की जो पहली क्लास है, पहली क्लास में अस्सी हजार व्यूज हैं और ये व्यूज केवल दस दिन के अंदर आ गए थे, दस पंद्रह दिन के अंदर। और उन कमेंट्स को पढ़कर मैं इतना प्रभावित हुआ और आप लोगों का जो प्रेम देख रहा हूं, वीडियोज पर जो व्यूज देख रहा हूं, आप लोगों को जो मेरा बतलाया हुआ कंटेंट इतना पसंद आ रहा है कि यार मतलब मुझे एक प्रेरणा मिल रही है कि क्यों ना मैं आपको जल्दी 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 डीप एक एक चीज को समझा दूं। ये यार इस चीज के लिए आपको thanks बोलना पड़ेगा, बहुत धन्यवाद। ये मैं मेरे व्यक्तिगत जीवन का समय निकालकर मैं आपको पढ़ा रहा हूं। ये मेरे लिए अपने आप में बड़ी चुनौती है कि समय निकालना मेरे लिए, क्योंकि मैं अलग-अलग चीज़ों के साथ बंधा हुआ हूँ, मैं अलग-अलग चीज़ों के साथ बंधा हुआ हूँ। तो ये मेरे लिए अपने आप में चुनौती का काम है कि शाम का नौ बजे का समय जो खासकर परिवार के लिए भी होता है, अब तो मेरी एक छोटी बेटी भी है उसके लिए भी होता है, वो पर एक चुनौती भरा समय मैं आपके लिए निकाल कर ला रहा हूँ और उसका रिस्पॉन्स आपने बहुत अच्छा दिखाया। मुझे इतना पता है कि कितने सारे लोग मेरी हर क्लास को शेयर करते हैं। मतलब मैं देखता रहता हूं, आप में से इतने बहुत सारे लोग हैं, जैसे ही मैं क्लास बनाता हूं सबसे पहले वो क्लास को अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में, अपने टेलीग्राम ग्रुप्स में शेयर कर देते हैं। तो यार एक ना आप लोगों के प्रति एक भाव पैदा होता है कि यार इन बच्चों का साथ मुझे कभी नहीं छोड़ना। यार मैं एक छोटे से गांव से उठकर देश की राजधानी में पढ़ने आया, पढ़ा, काम किया, मतलब ये जो कर्ज है ना, ये उतारने का मौका मिल रहा है। तो ये वाकई इसमें आप लोगों की बहुत बड़ी भागीदारी है। बड़ा अच्छा लगता है, आप लोगों का विशेष प्रेम है, इतना प्रेम दिखाते हो यार। जिस दिन मैं क्लास नहीं लेता हूँ ना, उस दिन यार आप इतने कमेंट्स करते हो कि सर क्लास ले लीजिए, आपके बिना अधूरा सा लग रहा है। तो वाकई ये चीज़ें हम मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करती है। तो बड़ा अच्छा लगता है कि आप लोगों का जुड़ाव, अभी देख लो कितने सारे लोग क्लास को देख रहे हैं यार, अपने आप में ये भी बड़ी बात है। इतने मेरे बिना कहे ही आप लोग क्लास को लाइक कर देते हो, शेयर कर देते हो, ये भी अपने आप में वाकई बड़ी चुनौती है। हाँ, मेरे लिए समय निकालना चुनौती है क्योंकि आ, मुझे अलग-अलग मैं मेरे मुझे ना पूरे दिन पढ़ाना होता है और शाम को आ, परिवार भी है, डिनर लंच भी है, फिर इधर घूमना भी होता है कई बार, वो फिर आपके लिए कंटेंट तैयार भी करना होता है, ये अपने आप में चुनौती का कार्य है। लेकिन जो आपकी तरफ से जो प्रेम मिल रहा है उसके सामने कुछ नहीं है। सीरियसली गाइस, बड़ा मजा आ रहा है। अर्जुना बैच अपनी बुलंदियों पर है इस समय, अर्जुना बैच अपनी बुलंदियों पर है, यकीन मानो बहुत तगड़ा रिस्पॉन्स मिल रहा है। आप लोगों को मेरी बातें बहुत पसंद आ रही हैं, जो मैं पढ़ा रहा हूं, जो मैं आपको बतला रहा हूं, वो चीजें सभी आपको पसंद आ रही हैं। Thank you guys, okay, thank you guys, thank you, thank you, thank you, thank you यार, बड़ा अच्छा लगता है। चलिए ओके, तो अब हमने आस्तिक और नास्तिक का एक चीज समझने का यहां पर प्रयास कर लिया। अब आते हैं अगली चीजों की तरफ। चार्वाक से पहले मैं आपको बुद्ध पढ़ाऊंगा। चलिए देखो, ज्ञान के भी कुछ ना कारक होते हैं। एक एक चीज को समझने का प्रयास करो। ज्ञान कारक को पहले हम लोग समझ लेते हैं। हम तर्क को युक्ति और निष्कर्ष के रूप में जान सकते हैं। एक एक चीज को समझने का प्रयास करो। क्या है कि हम तर्क, तर्क का मतलब होता है लॉजिक, हम तर्क को युक्ति और निष्कर्ष के रूप में जान सकते हैं। ज्ञान मीमांसा मानव ज्ञान की उत्पत्ति, प्रकृति और सीमाओं का अध्ययन है। इस विषय का मुख्य उद्देश्य भारतीय दर्शन की विभिन्न प्रणालियों में तर्क और ज्ञान मीमांसा का विवरण देना है। भारतीय ज्ञान प्रणाली के तर्क और सिद्धांत काफी सीमा तक तत्व मीमांसात्मक सिद्धांतों से भी संबंधित हैं। अब देखो, एक चीज आप समझने का प्रयास करो। अब आपके मन में ये विचार उत्पन्न हो रहा होगा कि सर आप तो फुल कॉन्सेप्ट पढ़ा रहे हो, एग्जाम में सवाल कैसे आएंगे? आपके मन में विचार आ रहा होगा। मेरा ऐसा मानना है कि जब आप एक बार अपनी मजबूत पकड़ बना लोगे, जब आपकी नींव मजबूत हो जाएगी, तो दुनिया का कोई भी सवाल आप कर सकते हो। मैं आपको पहले कॉन्सेप्ट समझाना चाहता हूं और फिर मैं इसके एमसीक्यूज और पीवाईक्यूज करवाऊंगा। यानी आज की क्लास में मैं भारतीय दर्शन को गहराई से समझाना चाहता हूं और कल की क्लास में मैं आपको क्वेश्चंस करवाऊंगा। ओके, मैं हमेशा ऐसा नहीं हूं कि मैं आपको एक ही तरीके से पढ़ाऊं, क्वेश्चन क्वेश्चन करा दूं। मैं कभी क्वेश्चन करवाने में विश्वास नहीं करता हूं।
चलिए हम शुरू, हम पढ़ते हैं साथियों जैन मत। जो जैन मत के जो लोग थे वो किस प्रकार से अपनी धारणाओं को रखा करते थे। एक मैं आपसे पूछना चाहूंगा एक सवाल, जो जैन धर्म के ग्रंथ जो हैं उनकी लैंग्वेज क्या थी, उनकी भाषा क्या थी, भाषा क्या थी? इस सवाल का जवाब दो। आप लोग कमेंट्स करके बताओ कि जो जैन मत के जो लोग हैं उनके जो धर्म ग्रंथ थे, धर्म ग्रंथ हैं, वो कौन सी भाषा में लिखे हुए हैं, ये कमेंट्स करके मुझे बताओ, फिर आगे हम चर्चा करेंगे। अर्धमागधी, पाली, प्राकृत, आपको ऐसी बेसिक चीजों की जानकारी होनी चाहिए। अर्धमागधी वगैरह कुछ नहीं है। जैन धर्म के ग्रंथ थे वो प्राकृत भाषा में लिखे गए थे, और जो बौद्ध धर्म के जो ग्रंथ हैं वो साथियों पाली में लिखे गए थे, यानी पाली और प्राकृत इनकी भाषा थी। आइए जैन मत को समझने का प्रयास करते हैं कि जैन मत के जो लोग थे वो लॉजिक को किस प्रकार से माना करते थे। जैन मत के अनुसार ज्ञान के दो प्रकार हैं, एक है प्रमाण, जो मैं प्रमाण के उदाहरण दे चुका हूं, और एक है नाया। मैं आपको नाया, नाया का मतलब समझाऊंगा, आप इसका चिंता ना करें, आगे आने वाला है। यानी आपका जो ज्ञान है ना, उसका प्रमाण क्या है, आपने कहां से पढ़ा है। जैसे आपने मान लो कोई चीज पढ़ी है, अच्छी किताब से पढ़ी है, टीवी रेडियो में कहीं सुनी है, तो आप उदाहरण दे दो कि सर टीवी में ये न्यूज आई है, ये प्रमाण है कि इसको सत्य मानना है या असत्य मानना। इसलिए जैन मत हमेशा जो सोचता है ना कि आपके लॉजिक के प्रति प्रमाण जो है वो महत्वपूर्ण है। अब अगर सवाल कैसे बनेगा, सवाल ऐसा बनेगा, जैन मत के अनुसार जो दर्शन है, लॉजिक है, वो प्रमाण और नाया के आधार पर कार्य करता है। यानी प्रमाण का तात्पर्य किसी वस्तु के ज्ञान से है। आइए और चीजों को समझते हैं।
न्याय वह विशिष्ट दृष्टिकोण है जहां से हम किसी विशेष वस्तु के बारे में अपना निर्णय देते हैं। किसी भी वस्तु के सत्य और पूर्ण ज्ञान के लिए प्रमाण और न्याय दोनों ही, ये प्रमाणा दोनों ही आवश्यक है। देखो, आप किसी चीज को सत्य मानोगे या नहीं मानोगे, उसके पीछे प्रमाण मांगते हो क्या नहीं मांगते हो? सबूत, क्या सबूत है इस चीज का? जब आपको अगर सबूत मिल जाता है तो वो चीज आपके लिए क्या हो जाती है, वही चीज आपके लिए सत्य हो जाती है। अगर आपके लिए कोई सबूत आपको मिल जाता है तो वही चीज क्या है साथियों, आपके लिए हो जाती है सबूत। तो इसलिए जब जैन दर्शन कहता था कि अगर हमको किसी चीज का प्रमाण अगर मिलता है तो हम उस ज्ञान को सत्य मान लेंगे। प्रमाण एक ऐसा ज्ञान है जो बिना किसी अवरोध के स्वयं को और दूसरों को दर्शाता है, इसलिए प्रमाण के माध्यम से प्राप्त ज्ञान को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष में वर्गीकृत किया गया है। यह त्रुटि है, मैं बार-बार प्रमाण बोल रहा हूं, यह प्रमाणा लिख रखा है, इसको प्रमाण समझिए आप। ये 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 त्रुटि है थोड़ी सी, है ना, तो आप इसको उस तरह समझिए। ऐसा मत समझना कि मुझे पढ़ना नहीं आता, ऐसा नहीं है, ठीक है। ये किस प्रकार से चीजें होती हैं, देखो अब यहां पर परोक्ष और प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष क्यों पूछा गया है। जैसे आपने मुझसे ये कहा कि फलानी घटना घट गई है, मैंने कहा कि यार चलो व्हाट्सएप कर दे, मैं देखना चाहूंगा। जैसे आप लोगों ने कहा कि सर एग्जाम की डेट आ गई है, मैंने कहा कि क्या सबूत है इसका, आपने एक पीडीएफ भेज दिया, क्योंकि आजकल नेट के एग्जाम से ऐसे एग्जाम्स के लिए पीडीएफ मार्केट में बहुत चलते हैं फर्जी। आपने अपनी तरफ से प्रमाण दे दिया कि ये चीज सत्य है। लॉजिक समझने का प्रयास करो। आपका नाम है राम, आपका नाम है मान लो निखिल, आपका नाम है। निखिल ने मुझे कहा कि सर एग्जाम की डेट आ गई। मैंने कहा कि क्या प्रमाण है निखिल आपके पास में? निखिल ने मुझे एक पीडीएफ सेंड कर दिया और निखिल ने इस चीज को सत्य मान लिया। निखिल ने इस चीज को क्या मान लिया? सत्य मान लिया, क्योंकि वो प्रमाण देख रहा है और इसके लिए प्रमाण क्या है? ये पीडीएफ। जब इसने, निखिल ने मुझे ये पीडीएफ सेंड किया और जब मैंने इस पीडीएफ को देखा और नेट की वेबसाइट पर देखा तो मैंने ये पाया कि ये तो फेक है।
और मेरे लिए प्रमाण नहीं है। ये चीज निखिल के लिए प्रमाण है, मेरे लिए नहीं है। तो ये चीज निकल कर आती है कि जब हम अगर प्रमाण पर चल रहे हैं तो प्रमाण हमारे लिए प्रत्यक्ष है या हमारे लिए अप्रत्यक्ष है। एक आपने कहावत होगी, मैं तो तब मानूंगा जब मैं अपने कानन देख, कानन सुन लूं और आंखन देख लूं। कई बार यह होता है कि आपकी आंखन देखी कानन सुनी बात भी झूठी होती है। इस चीज को मानता है हमारा जैन दर्शन कि कोई भी चीज को मानने से पहले ये उस चीज का प्रमाण पर जाता है कि उसका परोक्ष और अपरोक्ष प्रमाण क्या है। समझे बात आप? लॉजिक समझने का प्रयास किया, आपको लॉजिक समझ आ रहा है साथियों? लॉजिक समझ आ रहा है जो मैंने आपको समझाया है? अगर आप इन चीजों को पढ़ोगे, जो मैं ये नोट्स आपको, ये नोट्स कहां मिलेंगे मैं बतला देता हूं। आइए मैं आपको बतला देता हूं नोट्स कहां मिलेंगे। इस क्लास की पहली कमेंट्स में एक टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, ये नोट्स वहां मिलेंगे। और इस टेलीग्राम चैनल का नाम है Dr. Lokesh Bali. इस टेलीग्राम चैनल का नाम क्या है? इस टेलीग्राम चैनल का नाम है Dr. Lokesh Bali. हाँ जी मैडम, ठीक, okay, Dr. Lokesh Bali Telegram channel का नाम। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, यहां पर आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे। और ये जो मैं पूरी पीडीएफ है, काफी लंबी पीडीएफ है, ये काफी पूरी लंबी पीडीएफ है, ये मैंने आपको मैं बतला दूं, ये काफी लंबी पीडीएफ है। ये देखो कितनी लंबी पीडीएफ है, इसमें काफी चीजें मैंने लिख रखी है। ये सारे नोट्स आपको मीमांसा दर्शन ये मिल जाएगा आगे, मीमांसा के बाद में आपको अभिधम्म पिटक क्या। शुरू करें सर, थोड़ा ध्यान कमेंट पर भी। अरे क्या है कमेंट में ऐसा भाई, पढ़ाने मत दो, तुम ये कमेंट पढ़वा लो मुझसे, हैं? अरे क्या है कमेंट में ऐसा महाराज? अच्छा आवाज की बात थी, अभी आ गई ना, शुरू से स्टार्ट करता हूं। अरे यार चले शुरू से स्टार्ट करते हैं, मैं बाद में इसको कट कर दूंगा। चारवाक में क्या होता है, चारवाक सिद्धांत को मानने वाले लोग हमेशा प्रत्यक्षदर्शी होते हैं। जब तक वे अपने कानों से नहीं सुन लेते, अपनी आंखों से नहीं देख लेते, जब तक चीजों को महसूस नहीं कर लेते, तब तक वो सत्य नहीं माने।
लेकिन आज के समय में, सोशल मीडिया के समय में, आप, मैंने एक रील देखी भाई साहब, मैंने एक रील देखी, ऐसी ऐसी आते हैं कि मान लो कि एक ये ट्राईपोर्ट है, ये क्या है, ट्राईपोर्ट है, मतलब ऐसे मोबाइल को स्टैंड है, ये मोबाइल के स्टैंड है, और इस मोबाइल में एक मोबाइल ये लगा रखा, एक ने एक ये लगा रखा, और एक मोबाइल ये लगा रखा, और एक मोबाइल ये लगा रखा, एक ने, और यहां पे बैठी है कोई निब्बी, क्या बैठी है यहां पे, कोई निब्बी बैठी है, और एक साथ चार निब्बाओं से बात हो रही है, और एक साथ कह दिया कि मैं ये फोन अपनी सहेली के फोन से कर, मेरे फोन गायब हो गया, मुझे फोन चाहिए। चारों निब्बे चार फोन भेज देते हैं इसके लिए, इसके पास। तो भाई अब यहां चार्वाक दर्शन भी क्या करेगा यार। और ये केवल ऐसा नहीं होता है कि ये नायक नायिका ऐसा करते हैं, कई बार ये नायक भी होते हैं, इसकी जगह निब्बी की जगह निब्बा भी हो सकता है ये। तो ये बात है साथियों कि जब तक आप, चार्वाक सिद्धांत ये कहता है कि जब तक हम किसी चीज को प्रत्यक्ष रूप से नहीं मानेंगे, नहीं देखेंगे, तब तक हम उनको सत्य नहीं मानेंगे, वो चीज हमारे लिए अस्तित्वहीन है। वो केवल अपने जीवन में चार चीजों को मानते हैं। पहला है साथियों पृथ्वी, क्या है, पृथ्वी, जल, वायु और अग्नि। पृथ्वी, जल, वायु और अग्नि को वो क्या है साथियों, सत्य मानते हैं। पृथ्वी, जल, वायु और अग्नि, वो इसी एकमात्र चीज को, इनको ही वो शाश्वत सत्य मानते हैं। क्या मानते हैं? शाश्वत सत्य मानते हैं। इसके अलावा वो किसी भी चीज को सत्य नहीं मानते। तो सवाल जब आपके सामने आए, चार्वाक सिद्धांत अपने लॉजिक के लिए किन चीजों को शाश्वत सत्य मानते हैं, तो मानते हैं पृथ्वी, जल, वायु और अग्नि। इसके अलावा वो किसी चीज पर तभी विश्वास करेंगे जब उन्होंने उनको इंद्रियों से देख लिया हो। ओके, ठीक है गाइस, ये बात समझ लगी आपको चार्वाक सिद्धांत की। तो प्रत्यक्ष ज्ञान ही एकमात्र अधिकार है, कोई भी ऐसा स्थान नहीं है जहां हम ऐसे किसी भी तत्व को नहीं देख सकते। सामान्यतः ज्ञान बोध ही संसार में विद्वान है। भौतिक शरीर एक व्यक्ति का केवल एक इमेज मात्र, भौतिक शरीर के ऊपर कोई भी मन, कोई भी चेतना, कोई भी आत्मा नहीं है। हम मन या आत्मा का अनुभव नहीं करते। क्या कहते हैं साथियों? हम हम मन या आत्मा का अनुभव नहीं करते। यानी कि अगर वो किसी चीज का निर्णय लेंगे, किसी चीज का निर्णय लेंगे चार्वाक लोग, तो सबसे पहले अपने इंद्रियों का मानेंगे कि या तो उन्होंने सामने प्रत्यक्ष देखा हो, सुना हो, तभी जाकर वो किसी चीज को सत्य मानेंगे। इसके अलावा वो चार चीजों को ही सत्य मानते हैं, जल, वायु, पृथ्वी, ओके, और अग्नि। ठीक है गाइस, इस चीज का हमको जरूर से ध्यान रखना है। चार्वाक द्वारा निष्कर्ष की मान्यता या वैधता को भी अस्वीकार कर दिया गया। देखो, चार्वाक किसी चीज के निष्कर्ष वाली बात होती है ना कि भाई इतनी सारी चीजों का कंक्लूजन ये है, वो इस चीज को भी नहीं मानता। चार्वाक सिद्धांत अपने लिए क्या मानता है, एक सेकंड ब्लर हो रहा है पीछे का, मैं थोड़ा कैमरे को और देख लेता हूं। चार्वाक सिद्धांत साथियों किसी भी प्रकार की मान्यताओं को स्वीकार नहीं करता, वो केवल और केवल अपनी देखी अपनी करनी पर ही विश्वास कर पाते हैं। ओके, तो चार्वाक सिद्धांत की चार पांच बात आपने समझ ली, यही क्वेश्चन में से आएगा। चार्वाक बात, चार्वाक सिद्धांत की जो हमारे सिलेबस के अनुसार है वो चार पांच चीजें हैं। पहली चीज, वो किसी भी प्रकार की किसी की कहे पर विश्वास नहीं करते। चार्वाक सिद्धांत ये कहता है कि हम केवल ऐसी जानकारी या ऐसी ज्ञान पर विश्वास करते हैं जो इंद्रिय जनित हो, या तो हमने उसको सुना हो या हमने उस किसी ज्ञान को उसको देखा हो, केवल उसी चीज को सत्य मानते हैं। इसके अलावा वो चार चीजों को सत्य मानते हैं, पृथ्वी, वायु, जल और अग्नि, इनको वो शाश्वत सत्य मानते हैं। इसके अलावा वो हर आडंबर, हर मान्यता को अस्वीकार कर देते हैं। ओके, इतनी बात समझ लग गई गाइस? चार्वाक सिद्धांत समझ लग गया आपको? देखो मैं उतना ही पढ़ा रहा हूं, अगर मैं डीप में जाना चाहूं तो उस पर हम कितनी ही क्लास चार्वाक ऊपर ले सकते हैं, लेकिन हमको चीजों को ऊपर ऊपर से समझना है क्योंकि हमारा सिलेबस ही उस तरीके से है। हमको हमारे सिलेबस के अनुसार पढ़ना है। ज्ञानी बनने के लिए हमारे पास पूरा जीवन पड़ा है। जब तुम प्रोफेसर बन जाओगे तो पड़े पड़े कुर्सी तोड़ोगे ना, काम तो कुछ है नहीं, तो उस समय आप ये सब चीजें अपने लिए कर लेना। समझ आ गया चार्वाक सिद्धांत?
भाई किसी को चार वाक में कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए। बिल्कुल, जो जितने भी लोग इस साल सेकंड सेमेस्टर में हैं वो सारे लोग फॉर्म फिल कर सकते हैं। एक कमेंट्स को बार बार मत करो। GS Mahi sir paper, sir two paper भी ऑप्शनल होता है क्या, बताइए। नहीं नहीं नहीं, आप, मैं समझ नहीं पा रहा हूं आपने क्यों कॉम-, क्या कमेंट्स किया है। ऑप्शनल क्यों होगा वो तो कम, आ, आपने जिस सब्जेक्ट से पीजी किया है वही सब्जेक्ट आपसे पूछा जाएगा। पर और इसको थोड़ा विस्तार करके लिखो, कमेंट को पूछना क्या जरूरत, जवाब दूंगा, लेकिन बार बार कमेंट मत करो, मैं रिप-, मैं ब्लॉक कर दूंगा। एक कमेंट को बार बार कॉपी पेस्ट मत करो। हर कोई व्यक्ति जो इस समय सेमेस्टर वन में है, सेमेस्टर टू, सेमेस्टर थ्री, किसी भी सेमेस्टर में है, अगर आपने पीजी में एडमिशन ले रखा है तो आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। जब भी आप फॉर्म फिल करोगे आपको अपेयरिंग सेलेक्ट करना है, पास सेलेक्ट नहीं करना है, ठीक है। तो आप फॉर्म भरने के लिए सब लोग योग्य। आइए अगली चीजों की तरफ चलें। कल हमने जैनों पर थोड़ा सा, आ, वो दिया था, आज हम पढ़ेंगे साथियों बुद्ध मत। बुद्ध मत हम केवल और केवल किसके हिसाब पर, रीजनिंग के, लॉजिक के। हम बुद्ध मत को केवल और केवल लॉजिक के हिसाब से यहाँ पर पढ़ रहे हैं कि उनका अगर किसी भी चीज के प्रति लॉजिक रहता, कोई फैसले करने का, किसी बात पर डिसीजन करने का, तो वो क्या लॉजिक हुआ करता था, उसके आधार पर ही हम लोग यहाँ पर बात करें। बौद्ध दर्शन तीन मूल सिद्धांतों पर आधारित माना जाता है। यह पूरी तरह से यथार्थ में जीने की शिक्षा देता है। एक शब्द आया यथार्थ। यथार्थ का मतलब क्या होता है अधिकांश लोग जानते होंगे। आप में से कितने लोग यथार्थ का मतलब जानते हैं? जो इस क्लास को बाद में रिकॉर्डेड फॉर्म में देख रहा है, मैं उनसे कहना चाहूंगा कि आप लोग क्या यथार्थ का मतलब जानते हो, तो नीचे कमेंट्स में लिखिए। रीता देवी दोबारा से वीडियो देख लीजिए आप। यथार्थ का मतलब होता है किसी को जैस वैसा की वैसा दिखलाना। एक मैं उदाहरण देकर आपको समझाने की कोशिश करता हूं। आपने जितनी भी पुरानी फिल्में देखी होंगी, पुरानी फिल्मों में क्या होता है, हीरो का कोई भाई होता है, बहुत ज्यादा गलती कर देता है, लेकिन अगर वो माफी मांग लेता है तो उसको हीरो माफ कर देता है। ये होता है आदर्शवाद। दो चीजें होती हैं, एक होता है आदर्शवाद और एक होता है यथार्थ। एक होता है आदर्श।
और एक होता है यथार्थवाद। एक होता है आदर्शवाद और एक होता है यथार्थवाद। यानी कि किसी भी चीज को उसका एंड अच्छा कर देना आदर्शवाद कहलाता है एक तरीके से। जैसे पुरानी फिल्मों में क्या होता था, हीरो हीरोइन मिल गए, हीरो ने कोई भी गलती कर दी, हीरोइन ने माफ कर दिया, हीरोइन ने कोई भी गलती कर दी, हीरो ने माफ कर दी। गुंडा भी जो होता है वो भी अगर हीरो के माफी मांग ले कि भाई बहुत बड़ी भूल हो गई, तो हीरो उसको माफ कर देगा। ये आदर्शवाद। यथार्थ का मतलब है कि जिस भी चीज को सत्य है तो सत्य दिखाओ, असत्य है तो असत्य दिखाओ। आपने कितने लोगों ने फना मूवी देखी है? फना, I think Aamir Khan की बहुत ही आइकॉनिक मूवी है फना, वो देखी होगी कि बेखुदी की जिंदगी हम जिया नहीं करते, जाम दूसरों का छीन कर हम पिया नहीं करते, उनको मोहब्बत है तो आके इजहार करो, वरना पीछा हम भी किसी का किया नहीं करते। तो ये मूवी है साथियों, आपने देखी होगी फना मूवी। फना मूवी आपने अगर देखी है तो उसमें अंत में क्या होता है, एंड में ये पता लगता है कि इसका जो नायक है आमिर खान, वो नायक क्या है साथियों, आतंकवादी रहता है, लेकिन वो अंत में सुधर भी जाता है। लेकिन ये जो नायिका होती है, इस नायक, इस नायिका होती है, वो इस नायक को साथियों गोली मार देती है। अगर इसकी कहानी को यथार्थवादी ना दिखाया गया होता तो ये नायिका इसको गोली नहीं मारती, बस ये माफी वाफी मांग लेता, दो पांच दस साल जेल चला जाता और जेल छूटकर वापस आ जाता। पर यथार्थ दिखाने का मतलब ये है। क्या लिखते हो कमेंट में ऐसा जो बार बार कहते हो मेरा कमेंट देख लो, मेरा कमेंट देख लो, रिदम टूट जाता है यार। शुभम सिंह कह रहे हैं कि सर मेरा कमेंट तो देख ही नहीं रहे हैं, ऐसा क्या है मालिक? शुभम भाई मैं देख लेता हूं, ऐसा क्या लिखा है तुमने यार दादा, बड़ा मुश्किल होता है फाइंड आउट करना कमेंट्स को इतना ज्यादा समय। सर मैंने ग्रेजुएशन इंग्लिश से किया है, क्या पीजी पॉलिटिकल साइंस से कर सकता हूँ? हाँ भाई कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो, हंड्रेड परसेंट कर सकते हो, हंड्रेड परसेंट कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
कर सकते हो ना? मैं ये देखना चाहता हूं वीडियो कितने लोगों ने लाइक किया है, ये एक बार मैं देख लेता हूं वीडियो कितने लोगों ने लाइक किया है। देख लो, इतने सारे लोग देख रहे हैं, तुमसे कहते नहीं तो तुम वीडियो भी लाइक नहीं करते, मत करो, जाओ, पता ही नहीं लगता हमको। चलिए, तो ये होता है साथियों, बुद्ध मत कहता है कि तीन चीजों पर वो क्या है, यथार्थ की, मतलब धरती में पैर टेको। जैसे आप लोग ख्वाब देख रहे हो, अरे भाई मैं प्रोफेसर बन जाऊंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, ख्वाब देख रहे हो। यथार्थ ये है कि एग्जाम को पास करना काफी मुश्किल है। यथार्थ ये है कि दो ही महीने बचे हैं, जितना पढ़ो उतना पढ़ लो, ये यथार्थ है। आदर्शवाद है ख्वाबों में जी। ओके, एक है साथियों ए अनिश्वरवाद, ए निश्वरवाद। बुद्ध ईश्वर की सत्ता को स्वीकार नहीं करते हैं क्योंकि ये संचार सं, ये जो संसार है प्रत्युत्पाद के नियम पर चलता है। आप ढंग से पढ़ लेना भाई साहब। ओके, इस कारण क्या होता है कि जो कार्य है ना वो श्रृंखलाओं में बट जाते हैं, यानी कि जो कार्य हैं ऑटोमेटिक श्रृंखलाओं में बट जाते हैं और कोई भी व्यक्ति इस ब्रह्मांड को चलाने वाला नहीं। उनका लॉजिक है कि यहां पर कोई ईश्वर नहीं, इस ब्रह्मांड को चलाने वाला कोई भी ईश्वर नहीं है। इस बात को कौन कहते हैं? इस बात की, इस बात का लॉजिक कौन देते हैं? इस बात का लॉजिक देते हैं साथियों बुद्ध। इस बात का लॉजिक कौन देते हैं? बुद्ध देते हैं। इस बात का लॉजिक कौन देते हैं? बुद्ध देते हैं। यार ईवा रो रही है, मैं देखता हूं एक बार जाके ईवा क्यों रो रही है।
यार दिक्कत पता है क्या हुआ है? ओके, चलिए एक बार हम ब्रीफ में देख लेते हैं। और आत्मवाद में मतलब क्या होता है, इसमें क्या है कि सत्य में आत्मा नहीं है। जिसको हम आत्मा समझते हैं वो चेतना का अविच्छिन्न प्रवाह है। यह प्रवाह कभी भी बिखर कर जड़ से बद्ध हो सकता है और कभी भी अंधकार में लीन हो सकता है। बुद्ध इन चीजों को मानता है। Paper 1 में यहां से क्वेश्चन बनेंगे, ये आप तय समझिएगा। इसलिए थोड़ा सा पेशेंस रखकर क्लास को पूरी देख लेना। आपको लग रहा होगा कि चले जाते हैं, क्या पढ़ा रहे हैं, पता नहीं, समझ नहीं लग रहा, ऐसा फील आ रहा है। लेकिन जब एग्जाम दोगे ना तब आपको पता लगेगा कि यार बुद्ध ने तो, जब बुद्ध मत को मानने वाले ईश्वर को नहीं मान रहे थे, वो आत्मा को नहीं मान रहे थे, वो क्षणिकवाद में विश्वास करते थे। वो कहते हैं कि ब्रह्मांड में सब कुछ क्षणिक है और नश्वर है, कुछ कभी स्थायी नहीं है, सब कुछ परिवर्तनशील है। यह शरीर ब्रह्मांड उसी तरह है जैसे घोड़े पहिए आदि रथ का ही एक रूप है। इस बात को कौन मानते हैं साथियों? इस बात को मानते हैं, कौन मानते हैं इसको? क्षणिकवाद को मानते हैं। बौद्ध दर्शन में क्षणिकवाद को माना जाता है। बौद्ध में दो हैं, आपने हीनयान और महायान, इनकी दो शाखाएं हैं, इनका नाम तो सुना ही होगा। हीनयान शाखा केवल बुद्ध की मौलिक शिक्षाएं देते हैं। महायान में क्या है, मौलिक शिक्षाओं के साथ साथ बुद्ध को भगवान मानते हैं और ये साथियों भगवान की तरह बुद्ध की पूजा करते हैं। अब आपने सुत्त पीटक, विनय पीटक, अभिधम्म पीटक, ये सब चीजें, त्रिपिटक का नाम सुना है आपने? त्रिपिटक, एक है साथियों सुत्त पीटक, एक है विनय पीटक, विनय विनय ये विनय या नहीं है, विनय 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 पीटक और अभिधम्म पीटक। ये सब चीजें हैं साथियों जो इसको आगे लेकर जाते हैं। मीमांसा दर्शन पर भी एक बार हम नजर दौड़ा लेते हैं। मुझे उम्मीद है आप लोग नोट्सों से पढ़ लोगे, लेकिन फिर भी हम एक बार मीमांसा दर्शन पर नजर दौड़ा लेते हैं। फिर कल हम इसके एमसीक्यूज को करने वाले हैं। क्या करेंगे? कल एमसीक्यूज करेंगे।
देखो ऐसा टॉपिक मैं चाहता तो आप लोगों को नहीं पढ़ाता, बट आजकल का जो एग्जामिनर है ना, कहीं से भी क्वेश्चन पूछ दे रहा है। ऐसा नहीं है कि यहां से क्वेश्चन नहीं आएगा। indian logic से हंड्रेड परसेंट सवाल आएंगे, हंड्रेड परसेंट। ये मेरा वाद, मेरा मतलब मैं गारंटी लेता हूं इस चीज की कि indian logic से हंड्रेड परसेंट सवाल पूछे जाएंगे। इसलिए तुम थोड़ा सा indian logic को सीरियस होकर पढ़ लो। मेरा कहने का मतलब ये है कि तुम indian logic को थोड़ा सीरियस होकर पढ़ लो कि यहाँ से क्वेश्चन आपके आने ही आने हैं, ये गारंटी है मेरी, यहाँ से क्वेश्चन आने ही आने वाले हैं, इसलिए थोड़ा सा इसको ढंग से पढ़ लीजिए। अब मैंने थोड़ा जूम कर दिया, थोड़ा बड़ा बड़ा भी आपको दिख रहा होगा। मीमांसा दर्शन हमसे क्या कहता है, एक बार चलिए मीमांसा दर्शन को भी यहां पर पढ़ लेते हैं। इसका जो शाब्दिक अर्थ होता है वो है साथियों क्या है, श्रद्धे और विचार, श्रद्धे विचार। और मूल रूप से वैदिक अनुष्ठानों की व्याख्या के लिए लागू किया गया है। इसमें सर्वोत्तम श्रद्धा की आज्ञा दी गई है। मीमांसा दर्शन भी बहुत प्राचीन है और जैमिनी द्वारा, महर्षि जैमिनी द्वारा मीमांसा सूत्र चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में दिया गया था। अब ये सवाल यहां से भी पूछा जाता है कि मीमांसा सूत्र किसने दिया था, ऐसा भी पूछा जा सकता है। इस दर्शन के अनुसार एक अनुभूति, एक अनुभूति जो एक वस्तु को दर्शाती है आंतरिक रूप से अमान्य नहीं हो सकती। स्मृति एक पूर्व ज्ञान से उत्पन्न होती है, इसलिए इसे वैध ज्ञान के रूप में नहीं माना जाता। ध्यान से सोचो कितनी बड़ी बात की है। जो हमारी याददाश्त होती है, जो हमारी चेतना होती है, स्मृति जो है ना, वो पूर्व ज्ञान से उपजी हुई, पहले के ज्ञान से उपजी हुई है, इसलिए वो इस ज्ञान को वैध नहीं मानते। मीमांसा दर्शन पूर्व में उपजी मेमोरी को वैध नहीं मानते। ये बार बार ब्लर हो रहा है, आ गया। कुमारिल मान्य ज्ञान को एक ऐसी वस्तु की आशंका के रूप में परिभाषित करती है जो ज्ञान स्वयं दोषों से मुक्त हो और जिसको बाद के ज्ञान द्वारा प्रतिवाद नहीं किया जा सकता। एक मान्य संज्ञान को निम्न चार शर्तों के द्वारा वो पूरा करना चाहते हैं। पहला, यह दोषपूर्ण कारकों जैसे खाना दोष रहित से उत्पन्न नहीं होना चाहिए, यह विरोधाभास से मुक्त होना चाहिए और आत्मनिर्भर होना चाहिए। अगर कोई भी ज्ञान है तो विरोधाभास से मुक्त होना चाहिए। देखो यहां पर मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूं, यहां पर मैं पढ़ा रहा हूं आपको भारतीय तर्कशास्त्र।
भारतीय तर्क, हम जिस टॉपिक को पढ़ाने जा रहे हैं ना, ये अपने आप में एक प्रकार से दर्शन का भाग है, लेकिन ये पूरी तरीके से दर्शन का भाग नहीं है। हमको केवल तर्क के रूप में चीजों को देखना है। जैसे हिंदू आइडियोलॉजी अपने तर्क किस प्रकार से रखता है, जैसे हिंदू आइडियोलॉजी को मानने वाले लोग जो होते हैं वो तर्क रखते हैं कि जैसे कि आप सुबह सूर्य नमस्कार करो, ये भी अपने आप में तर्क है। इस तर्क के पीछे उनका मानना है कि अगर तुम सूर्य नमस्कार करोगे तो तुम्हें कई सारी एनर्जी है जो तुम्हारी बॉडी में आएंगी। एक फोन उठा लेता हूँ, बहुत जरूरी है। अरे मैडम कहाँ हो महाराज, फोन ही नहीं उठा रही। कितने फोन किए थे यार? कोई बात नहीं, तब भी सो जाओ फिर, है ना। कंबल वगैरह मिल गए ओढ़ने के लिए? ठीक ठीक, सो जाओ फिर, है ना। ठीक है, सो जाओ फिर, मैं करता हूँ। अब वो मैं, मैंने कहा भाई सो रही होगी। मैं क्लास में हूँ तो बाद में करता हूँ। भारतीय तर्कशास्त्र, हमको यहाँ पर अपनी लॉजिक, हमारी जो आइडियोलॉजी, मान्यताओं पर हम मान्यता किस प्रकार से करते हैं। सूर्य नमस्कार करेंगे, मान लो हमारे अंदर बहुत सारी पॉजिटिव एनर्जी आएंगी, काफी सारी बीमारियों से निजात मिलेंगी, हिंदू आइडियोलॉजी वाले लोग मानते हैं। लेकिन इस आइडियोलॉजी को और लोग नहीं मानते हैं, और धर्म को मानने वाले लोग। हर एक धर्म, हर एक संप्रदाय, हर एक जाति, उसकी सोचने विचारने का जो तरीका है वो सब अलग-अलग है, और वो अलग-अलग तरीका ही भारतीय तर्कशास्त्र में आता है। क्या आता है? भारतीय तर्कशास्त्र में आता है। मैंने आपको कल की क्लास में ये समझाया था कि आस्तिक और नास्तिक दो चीजें समझाई थी। आस्तिक लोग की सोचने का जो तरीका है वो अलग है, नास्तिक लोगों का सोचने का तरीका अलग है। तो हम अपने रिलीजन, अपनी जाति के अनुसार काम करते हैं। जैसे अगर आप हिंदू आइडियोलॉजी को मानते हो तो आप सात फेरों के बंधन को मानते हैं कि हम अगर किसी के साथ सात फेरों के बंधन में बंधेंगे तो ईश्वर की कृपा रहेगी, या जो जैसा भी, मतलब एक एक आइडियोलॉजी है। जो और धर्म के लोग हैं इस सात फेरों में नहीं बनते, उनके पास अपना एक तरीका है।
इस बंधन में बंधने का। तो हर एक जाति, हर एक धर्म अपनी एक अलग तर्क रखता है चीजों के पीछे। बुद्ध अलग तर्क रखता है, जैन अलग तर्क रखते हैं, चारवाक लोग अलग तर्क रखते हैं, मीमांसा को मानने वाले लोग अलग तर्क रखते हैं, आस्तिक लोग अलग तर्क रखते हैं, नास्तिक लोग अलग तर्क रखते हैं। तो भारत में तर्क एक नहीं है, भारत में भांति भांति के तर्क हैं और सारे तर्क वैज्ञानिक हैं। बिना तर्क, वैज्ञानिक तर्क कोई भी यहां पर नहीं है, इतना आप समझ जाइए। चलिए, क्या पूछ रहे हो? कोई किसी ने पूछा है सर आदिम पिटक क्या, सुत पीटक, विनय पीटक, अभिधम्म पीटक। अभिधम्म पीटक के बारे में आपने बुद्ध को कभी नहीं पढ़ा है क्या? त्रिपिटक का नाम नहीं सुना? अभिधम्म पिटक, सुत पिटक, विनय पिटक, इसका नाम पर नहीं सुना कभी? भाई यार फिर तो बड़े कमाल लोग हो यार आप यार, बुद्ध के बारे में नहीं जानते आप। बुद्ध ना बड़ा कमाल, बुद्ध जैसा कोई नहीं है भाई। चलिए, हमसे अभिधम्म पीटक, सुत पीटक, विनय पीटक नहीं पूछे जाएंगे हमारी एग्जाम में, इसलिए ये मेरे लिए चर्चा का विषय उतना ज्यादा नहीं, ठीक है। हमारे एग्जाम में अभिधम्म पिटक, सुत पिटक, विनय पिटक नहीं पूछे जाएंगे, और अगर पूछे जाएंगे तो हमको पता है ये बुद्ध आइडियोलॉजी के साथ जुड़े हुए। मीमांसा प्राकृतिक कह रहा है कि अंधविश्वास एक अपवाद है। मीमांसा मूल उत्पत्ति और ज्ञानपति के संबंध में ज्ञान की आत्मवैधता को मान्यता प्राप्त करता है। भद्रयान के अनुसार उत्तरा मीमांसा। देखो ये सारी चीजें क्या हैं कि जैसे कुछ लोग हैं जो पूर्व जन्म में विश्वास रखते हैं। अच्छा, आप में से कितने लोग हैं जो पूर्व जन्म में विश्वास रखते हैं? आप में से कितने लोग हैं जो पूर्व जन्म में विश्वास रखते हैं कि पूर्व जन्म होता है कि भाई हमको इतने हजार, छत्तीस हजार या कितने हजार योनियों में जन्म लेना होता है? कितने लोग मानते हैं इस चीज को?
कितने लोग इस चीज को मानते हैं? राधा कह रही है, पल्लवी कह रही है कि पूर्व जन्म को मानते हैं। अब राधा और पल्लवी पूर्व जन्म को मानते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो पूर्व जन्म को नहीं मानते। यही भारतीय तर्कशास्त्र है। आप अगर पूर्व जन्म को मानते हैं तो आप उसके बारे में तर्क दे सकते हो कि पूर्व जन्म होता है। जो पूर्व जन्म को नहीं मानते वो ये तर्क देंगे कि भाई कुछ नहीं होता पूर्व जन्म, जो भी कुछ होता है सब यही होता है, पाप पुण्य से सब कुछ यही है, स्वर्ग नरक जन्नत सब कुछ यही है, इसी धरती पर स्वर्ग है, इस धरती पर नरक है। आपने ये भी कहता हुआ देखा होगा लोगों को। कुछ लोगों का मानना है कि यार तुम जब नरक में जाओगे तो तुम्हारे पकड़ों की तरह तुमको तला जाएगा, स्वर्ग में जाएंगे तो वहां पर अप्सरा नाच रही है। तो फिर जिन अब जो अप्सराएं स्वर्ग में नाच रही हैं उनके लिए तो वो भी नरक ही है, क्योंकि नाचने का काम वो पहले भी कर रहे थे, अब भी कर रही है, फिर स्वर्ग में उनको क्या मिला नया? लॉजिक है ना ये, यही लॉजिक भारतीय तर्क है। जैसे एक मैं आपको एक छोटा सा लॉजिक देने का प्रयास करता हूं। हाँ माता, कौन सा क्या बोलो?
बटन।
हे इवड़ा, हे इवू बेटा, अरे भाई हुआ ऐसा कि ईवा की जो माता श्री हैं उनकी जो उनका जो छुट्टी थी वो हो गई खत्म, उनको ज्वाइन करने जाना था, ज्वाइन करके दोबारा आना है, तो हमने क्या कि ईवा को यहीं रोक लिया और अब ईवा हमारी जिम्मेदारी है, हम ही खिला रहे हैं, हम ही पिला रहे हैं, हम ही रख रहे हैं, बड़ा जिम्मेदारी का काम चल रहा है इस समय। ओके, देखो क्या है, सिंपल सी बात बताऊं मैं आपके लिए। आप ये सोचते होंगे अगर हम अच्छे कर्म करेंगे तो हम स्वर्ग में जाएंगे और बुरे कर्म करेंगे तो नरक में जाएंगे। ये आप सोचते हैं, ये मैं भी सोचता हूँ। कुछ लोग ऐसे हैं जो ये सोचते हैं कि स्वर्ग हो या नरक हो सब कुछ यही है, कहीं जाने की जरूरत नहीं है, सब कुछ यहीं मिल जाए। अच्छे कर्म करोगे तो अच्छे, जैसे आप अच्छी तरह पढ़ोगे प्रोफेसर बन जाओगे, स्वर्ग है जीवन। नहीं पढ़ोगे मजदूरी करते रहोगे, नरक है जीवन।
लॉजिक तो ये भी सही है। लॉजिक देने वाले लोग ये भी कहते हैं कि किसने, कौन है व्यक्ति जो स्वर्ग से लौट कर दोबारा यहां हमसे कहने आया है, ऐसा व्यक्ति कौन है जो जन्नत जाकर दोबारा यहां पर आ गया हो, भाई जन्नत बहुत अच्छी है। ऐसा व्यक्ति कौन है जिसने ये देखा हो कि यार स्वर्ग में नरक में तो पकोड़े तले जा रहे आदमी होंगे। ऐसा व्यक्ति कौन है जिसने ये कहा हो कि जन्नत में से तो भाई अप्सराएं नाच रही हैं। ये लॉजिक है। कहने वाले लोग अलग अलग आइडियोलॉजी के लोग अलग अलग चीजों को मानते हैं और यही आइडियोलॉजी भारतीय आइडियोलॉजी है। भारतीय तर्कशास्त्र क्वेश्चन करना, एक एक चीज को मैं समझाते हुए करूंगा, आप बिल्कुल भी इसके बारे में चिंतित मत होना, मैं आपको हर चीज को समझाते हुए करूंगा। बस क्लास का थोड़ा सा हिसाब बैठ जाने दो, मुझे थोड़ा सा फुर्सत में आ जाने दो और फिर हम चीजों को पढ़ना कर रहे हैं शुरू। आज थोड़ी सी चीजें अस्त व्यस्त हो ही रही हैं। हो हो मेरे खुदा मत होना जुदा। चलिए, भारतीय तर्कशास्त्र में न्याय सम्मत परमाणु की संख्या कितनी है? चलिए, ये साथियों indian logic के क्वेश्चन है। भारतीय तर्कशास्त्र में न्याय सम्मत परमाणु की संख्या कितनी है? जो मैंने आपको नोट्स दिए थे उनसे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। आपने अगर उनको पढ़ा है तो इसको कर पाओगे। कोई बात नहीं प्रिया मिश्रा, जितनी देखनी हो बेटा देख लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जितना आप देख सको उतना देख लो और उतने में ही काम हो जाएगा। सब लोग आंसर दे रहे हैं सी, लेकिन इसका सही आंसर है साथियों चार। ये इसका आंसर, सही आंसर है साथियों चार। न्याय सम्मत परमाणुओं की संख्या कितनी होती है? वो होती है साथियों चार। अगला क्वेश्चन, न्याय दर्शन में माननीय पदार्थों की संख्या कितनी है? न्याय दर्शन में माननीय पदार्थों की संख्या कितनी है? ये क्वेश्चन आते हैं हमारी एग्जाम में। इसके notes dr Lokesh Bali Telegram पर कल सेंड कर दिए थे। इसके नोट्स आपको dr Lokesh Bali Telegram channel पर मिलेंगे। इसके नोट्स आपको dr Lokesh Bali Telegram channel पर मिलेंगे, ध्यान रहे। इसके notes dr Lokesh Bali Telegram channel पर मिलेंगे। सही आंसर है साथियों इसका आप लोगों ने दे दिया है, दीजिए आंसर। इसका सही आंसर साथियों सोलह आंसर।
आपके सारे तुक्के गलत निकल रहे हैं, आप लोगों के सारे तुक्के गलत निकल रहे हैं। लेकिन आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए कि हमसे ये क्वेश्चन नहीं हो रहे हैं। आप ये सोचिए कि हम पहली बार इन क्वेश्चंस को पढ़ रहे हैं और इसी क्लास में इन क्वेश्चंस को हमको याद करना है। पहली बार पढ़ रहे हैं और पहली बार ही हमको याद करना है, मतलब क्वेश्चन पढ़ो और उत्तर पढ़ो और याद करो, ठीक है। इस तरीके से करते जाइए आप। हाँ भाई, ये क्वेश्चन आते हैं ना, बिल्कुल ये क्वेश्चन आते हैं बड़े भाई। ये 2021 का क्वेश्चन है, देखो ये 2021 में आया ये क्वेश्चन, ये भी 2021 में आया ये क्वेश्चन, ये देखते जाइए, ये भी 2021 में आया ये क्वेश्चन। बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। अगला क्वेश्चन, तर्क भाषा के अनुसार संबंध कितने प्रकार के होते हैं? मैंने दो दिन तक लगातार समझाया है। जो लोग मुझसे ये कह रहे हैं कि सर समझाते हुए चलिए, तो मैं समझा दूंगा आपके कहने से, लेकिन पुरानी दो क्लासों को जरूर से देख लेना, आपको हर चीज समझ में आ जाएगी। ध्यान से कीजिए। आज मुझे ना कई सारे काम थे, फिर मैंने सारे काम निपटाए फटाफट और फिर जाकर ये क्लास आपके लिए लेकर आया। तर्क भाषा के अनुसार कितने प्रकार के होते हैं? तर्क भाषा के अनुसार संबंध दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। ध्यान से करते जाइए। अनुमान प्रमाण में अवयवों की पहचान कितनी है? देखो मैं आपको फिर से बतला दूं कि indian logic हर एग्जाम में पूछा जा रहा है क्योंकि नया चैप्टर ऐड हुआ है। आपको कोई छोटी मोटी गाइड और छोटी मोटी किताब में चैप्टर मिलेगा भी नहीं, इसलिए थोड़ा सा बी केयरफुल और ध्यान से इसको पढ़िए। हेलो, गेट पर आ जाइए। गेट पर हो गया आप? बिल्कुल, सोसाइटी गेट के बाहर है, मैंने घर के गेट के बाहर। आ, आ गया सर, आ गया, एक सेकंड। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए।
लाइए सर, थैंक यू। अरे हाँ कोई बात नहीं, बहुत शुक्रिया सर। ये सही है लोकेश। एक्सपायरी। अगले क्वेश्चन को कीजिए साथियों, अगले क्वेश्चन करो जब तक। ओ मेरे मालिक, चलिए, अनुमान प्रमाण में अवयवों की संख्या कितनी है? ये क्वेश्चन आपको कहीं देखने को नहीं मिलेंगे, ध्यान रहे। ये क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेंगे, ध्यान रहे। ये है साथियों पांच, मोस्ट है ये क्वेश्चन अपने आप में। ये क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेंगे, फिर से कह रहा हूं आपको ये क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेंगे, स्पेशली स्पेशली आपको मैं पढ़ा रहा हूं। न्याय सूत्र के रचयिता कौन है? न्याय सूत्र के रचयिता कौन है? वीडियो को लाइक कीजिए साथियों। अब मैं आपके कमेंट्स पढ़ना शुरू करूंगा, थोड़ा सा बिजी था आज, कई सारी चीजें एक साथ हो गई थी इसलिए। न्याय सूत्र के रचयिता रहते थे गौतम ऋषि। कौन से साथियों? गौतम ऋषि थे। कौन थे? गौतम ऋषि। देखिए मैं आपको ये बतलाना चाहूंगा कि आज ये क्लास जो हो रही है हमारी, ये है क्लास नंबर सत्रहवीं। इस क्लास से पहले सोलह क्लास यानी सोलह क्लास हो चुकी हैं, जिनमें मैं आपको मैथ और मैथ का पूरा पार्ट कंप्लीट करवा चुका हूं। लॉजिकल रीजनिंग अब पढ़ा रहा हूं इस समय। तो जिन लोगों ने उन क्लासेज को नहीं देखा, उसकी प्लेलिस्ट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट्स में आपको मिल जाएगी, वहां से जाकर पूरे प्लेलिस्ट को आप देख सकते हो।
समवाय का ग्रहण कर, कराने वाला प्रमाण कौन सा है? आपको यहां पर सही आंसर देना है। सही आंसर है साथियों इसका प्रत्यक्ष। सही आंसर है कौन सा? प्रत्यक्ष। देखो ये मत सोचो कि हमसे क्वेश्चन आते नहीं है, ये सोचो कि हम इन क्वेश्चंस को पहली बार पढ़ रहे हैं और इन क्वेश्चंस को हम पहली बार सीख रहे हैं। और रही बात इन क्वेश्चंस के नोट्स की, वो Dr. Lokesh Bali टेलीग्राम चैनल पर आपको प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। तो आप डॉक्टर लोकेश टेलीग्राम चैनल पर चले जाइए, वहां पर ये क्लासेज आपको प्रोवाइड हो जाएंगी। चलिए, भारतीय तर्कशास्त्र में प्रमाणवाद का उल्लेख कहां है? भारतीय तर्कशास्त्र में प्रमाणवाद का उल्लेख कहां है, ये साथियों हमको देखना है। सांख्य दर्शन, वेदांत और साथियों वैशेषिक। न्याय हमेशा प्रमाण मांगता है। क्या मानता है? न्याय है साथियों जो प्रमाण की बात करता है, और भारतीय तर्कशास्त्र में प्रमाणवाद का उल्लेख न्याय शास्त्र में किया गया है। सर जी टेलीग्राम नहीं मिल रहा, पीडीएफ नहीं मिल रहा, ऐसे कैसे हो सकती है बेटा कि पीडीएफ आपको नहीं मिल रहा हो? मैं आपको बतला दूं, अगर आपको आपको पीडीएफ कैसे मिलेंगे ये मैं आपको समझा देता हूं। देखो पीडीएफ के लिए आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, ये मान लो कि हमारा टेलीग्राम, ये हमारा यूट्यूब चैनल है, मैं सर्च कर एक बताता हूं आपको कैसे टेली कैसे आपको नोट्स मिलेंगे, नोट्स कैसे मिलेंगे ये बता देता हूं। ये Dr. Lokesh Bali टेलीग्राम चैनल, ये ये मेरा चैनल है। इस चैनल पर आप जाओगे तो यहां पर आपको पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ये पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी जिसमें आपको पूरी जो पुरानी क्लासेज है ना वो भी देखने को मौका मिलेगा। जैसे फुल प्लेलिस्ट होगी तो ये इतनी जितनी क्लास है वो सारी क्लासेज मैंने आपको यहाँ पर पढ़ा दी हैं। अब मान लो कि आपको इस क्लास का ये जो रिलेशन वाली क्लास है इसका नोट्स चाहिए तो हमको इस पर क्लिक करना है। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे हमारे पास फर्स्ट कमेंट में आना है आपको। मैंने यहाँ पर फर्स्ट कमेंट पिन करके रखता हूं, रुको एक सेकंड। देखो आपको इस तरीके से फर्स्ट कमेंट पिन करके रखनी है। इसमें लिख रखा है क्लास नोट्स लिख रखे हैं और एक पूरे प्लेलिस्ट की दे रखी, तो आपको क्लास नोट्स वाली लिंक पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लास नोट्स के लिंक पर क्लिक करेंगे हमारे सामने टेलीग्राम खुल जाएगा।
तो हम टेलीग्राम को यहां पर खोल लेंगे और जैसे ही टेलीग्राम को खोलेंगे देखो ये आ गया साथियों आपका पीडीएफ, जिसको हम डाउनलोड कर लेंगे इस तरीके से। ये पूरा नोट्स लाभ हानि वाली क्लास थी। देखो मैं आपको बतला दूं कि अभी मैंने नोट्स किसके किए हैं, लाभ हानि वाली क्लास के नोट्स डाउनलोड किए हैं। ये देखो ये क्लास कौन सी है, ये कौन सी क्लास है, लाभ हानि वाली क्लास है, बराबर, प्रॉफिट एंड लॉस वाली क्लास है, ठीक है। अब मैंने इसके क्या किया, इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक थी, इस पर क्लिक किया, इस पर डिस्क्रिप्शन क्लिक की, इस पर क्लिक किया, ऑटोमेटिक नोट्स पर पहुंच जाएगा। हमने ओपन टेलीग्राम किया, ऑटोमेटिक नोट्स पर पहुंच जाएगा। देखो ऑटोमेटिक लाभ आने वाले नोट्स पर पहुंच गया और हमने इसको क्लिक किया और हमने हमारे नोट्स को यहाँ पर डाउनलोड कर लिया। ये देखो ये हमारे नोट्स हैं जो हमने डाउनलोड कर लिए। ये लो लाभ आने वाले नोट्स, ये हमने, और जो आंसर सही थे देखो आंसर लगा रखा है सब में। तो आपको देखो मैं मेरी तरफ से सारे एफर्ट्स कर रहा हूं, आप पर नहीं होता है वो बात अलग है। इस तरीके से हमको यहां पर आ जाना है। बात समझ लगी? चलो ऐसे आपको करना है। तो सबको इस तरीके से Dr. Lokesh Bali Telegram Channel के साथ जुड़ना है। भारतीय तर्कशास्त्र में हेत्वाभासों की संख्या कितनी है? चलिए क्वेश्चन कीजिए, ध्यान से कीजिए। भारतीय तर्कशास्त्र में हेत्वाभासों की संख्या कितनी है? कितने हैं साथियों? पांच। कितनी है? पांच। आप आगे करते जाइए। दूध बनाओगे दीदी?
ठीक है, और मैं आता हूं साथियों, थोड़ी आ गया हूं, चलो ओके। चलिए साथियों, क्वेश्चन नंबर नवे का जो आंसर है वो है साथियों बी। नवे का जो आंसर है बी, आप एक बार पढ़ लीजिए इसको। और दसवें का जो आंसर है साथियों कि भारतीय तर्कशास्त्र में इंद्रियार्थ सन्निकर्म कितने प्रकार का है? इंद्रियों से ऐसे कितने काम हैं जो इंद्रियों के आधार पर किए जाते हैं? चलिए साथियों, अरे जल्दी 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 कराता हूं भाई। आपको पता है साथियों इंद्रियां कितनी होती हैं? पांच इंद्रियां होती हैं। निम्नलिखित में से कौन सा रूढ़िवादी प्रमाणिकता का जोड़ा है? निम्नलिखित में से कौन सा रूढ़िवादी प्रणालियों का जोड़ा है? आपको यहां पर रूढ़िवादी प्रणालियों का जोड़ा रखना है, जैसे न्याय, वैशेषिक, योगा, योग सांख्य और मीमांसा दर्शन, ये सब उपयुक्त सभी रूढ़ियों को मानते हैं। अगर इसमें बुद्ध लिखा होता तो बुद्ध साथियों रूढ़ियों को नहीं मानता। आगे बढ़े, निम्नलिखित में से कौन सा पूर्व मीमांसा का मुख्य उद्देश्य है?
जिन लोगों ने वीडियो लाइक नहीं किया वो वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन स्पेशल क्वेश्चन है, ये पढ़ाना आपके लिए जरूरी था, ये सिलेबस का हिस्सा है, ये पढ़ाना इसलिए आपको आवश्यक है, जरूरी है, ये सिलेबस का हिस्सा है साथियों। ये किसका है? सिलेबस का हिस्सा है ये। थोड़ा पढ़ो ध्यान से। सही आंसर है साथियों ए। पूर्व में मीमांसा स्कूल का मुख्य उद्देश्य वेदों की व्याख्या और वेदों के अधिकार को स्थापित करता है, ये इसका सही आंसर है। बारहवें में ए। क्वेश्चन नंबर तेरहवां ध्यान से देखिए कि न्याय विद्यालय से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ये है साथियों कथन एक और ये कथन दो, और इसके आधार पर आपको आंसर देना है। करिए और थोड़ा सा फिर पढ़ना शुरू कीजिए। सही आंसर है साथियों इसका डी, ना तो एक और ना ही दो, ये दोनों ही साथियों गलत हैं, ये दोनों ही गलत हैं। निम्नलिखित में से कौन से विद्यालय ने धारणा और निष्कर्ष को वेद ज्ञान के स्रोत के रूप में स्वीकार किया था? अच्छा एक बात बताओ, सुनो मेरी बात ध्यान से। अगला जो यूनिट होगा वो कैलेंडर होगा। मेरी बात ध्यान सुनिए, अगला जो प्रश्नावली होने वाली है वो कैलेंडर होने वाली है। क्या होने वाली है? कैलेंडर। अगली प्रश्नावली जब भी पढ़ाऊंगा वो कैलेंडर वाली पढ़ाने वाला हूं। ओके, कैलेंडर। निम्नलिखित में से कौन से विद्यालय ने धारणा और निष्कर्ष को वेद ज्ञान के स्रोत के रूप में स्वीकार किया है? इसके बारे में ध्यान से दीजिए। और साथियों वैसे सिख, सही आंसर इसका बी है। पढ़ लीजिए एक बार दोबारा से, रिवाइज कर लो इसको फटाफट से, रिवाइज कर लो इसको एक बार जल्दी से, फटाफट रिवाइज कर लीजिए गाइस, रिवाइज करते रहिए। नए क्वेश्चन हैं तो नए क्वेश्चन को नए तरीके से ही करना होगा, नए क्वेश्चन की तरफ से ही हमको इनको पढ़ना होगा।
Voice not clear, voice में कोई दिक्कत है क्या? है भाई, मैं देख लेता हूं, अगर वॉइस में कोई दिक्कत है तो मैं अभी देख लेता हूं यार। वॉइस तो clear,
Voice not clear, voice में कोई दिक्कत है क्या?
hello
है भाई, मैं देख लेता हूँ, अगर वॉइस में कोई दिक्कत है तो मैं अभी देख लेता हूँ यार, वॉइस तो क्लियर।
सही है भाई, वॉइस तो
हेलो।
वॉइस सही है, ठीक है, वॉइस ठीक है, पढ़ लिया। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16, न्याय दर्शन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ये 2021 में हमसे पूछा गया है ये क्वेश्चन। न्याय दर्शन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहां पर सत्य है? आपके पास चार कथन है, न्याय दर्शन के संदर्भ में आपसे पूछा जा रहा है। पढ़िए एक बार, फिर आंसर देने की कोशिश कीजिए, मैं तो बता ही दूंगा। देखो ये क्वेश्चन आपको हर जगह अवेलेबल नहीं होंगे। मैं फिर से कह देता हूं कि ये नया चैप्टर ऐड हुआ है हमारी एनटीए UGC NET में Paper-1 में, इसलिए इनको थोड़ा ध्यान से और गौर से पढ़िए। बोर होने की आवश्यकता नहीं है कि सर तो समझ नहीं लग रहा, बोर हो रहे हैं। आज ही पढ़ लेना है इनको, बोर नहीं होना है भाई। कभी कभी कड़वी दवाई भी खानी पड़ती है ना, और ध्यान रहे कि दवाई कड़वी होती है ना, वो फायदा भी ज्यादा करती है। ये क्वेश्चन अगर आप पढ़ लोगे ध्यान लगाकर तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगी चीजें। दवाई कड़वी है लेकिन फायदेमंद है। सर कब से ऐड हुए हैं? 3 साल पहले ऐड हुए हैं, पर लोगों को पता ही नहीं है इनके बारे में। सही अर्थ है साथियों ए, लिंग अथवा हेतु, कारण अथवा अनुमान का प्रचालित करना कारण नहीं है। इसका सही आंसर दीजिए। अगला क्वेश्चन को पढ़िए और उसका आंसर देने की कोशिश कीजिए। 17वां क्वेश्चन पढ़ो।
चलिए क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर दीजिए आप, और 17 का सही आंसर साथियों डी। पढ़िए और आंसर दीजिए। कथन एक गलत है लेकिन कथन दो सही है, तो कथन दो को पढ़ लीजिए, बाकी को आप छोड़ दीजिए। मीमांसक और वेदांती न्यायिकों के साथ इस बात पर सहमत हैं कि न्याय वाक्य केवल परार्थ अनुसार और प्रदर्शनकारी अनुमान के लिए आवश्यक है, न कि स्वार्थानुसार अथवा स्वानुमान के लिए। ये साथियों न्याय दर्शन का कथन हमारा सत्य है। क्वेश्चन नंबर 18, तर्कशास्त्र के भारतीय शास्त्रीय सिद्धांत के अनुसार अनुमान के संबंध में निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा सत्य है? 2021 में इस क्वेश्चन को पूछा गया है, थोड़ा ढंग से पढ़ो और आंसर दो। मैं देख रहा हूं कि क्लास में से स्टूडेंट छोड़ छोड़ कर भाग रहे हैं थोड़ा सा, लेकिन ये ठीक नहीं है आपके लिए, क्योंकि सिलेबस का हिस्सा है इसलिए मैं पढ़ा रहा हूं। ना चाहता तो नहीं भी पढ़ाता, चाहता तो, क्योंकि पर ये मटेरियल आपको कहीं मिलेगा नहीं। और अगर आपको समझकर पढ़ना था तो पुरानी दो क्लास देख लेते, आपको आइडिया आ जाएगा। और अगर आप पहली बार भी पढ़ रहे हैं तो ये सोचो कि हम ये आज पहली बार पढ़ रहे हैं और इन क्वेश्चन को पहली बार सीख रहे हैं। सरिता समझो मत, केवल याद करो। तर्कशास्त्र के भारतीय शास्त्रीय सिद्धांत के अनुसार मैंने पूरे नोट्स लगा दिए थे। ये थोड़ा ना थ्योरेटिकल पार्ट है, इसके मैंने पूरे नोट्स आपको क्लास में पहले ही लगा दिए थे। टेलीग्राम चैनल पर मैंने ये नोट्स डाल रखे हैं, आपको मैं बता देता हूं कि कहां पर डले हुए हैं ये नोट्स, मैं आपको बतला देता हूं। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है। इस टेलीग्राम चैनल पर अगर हम नीचे जाएंगे Dr. Lokesh Bali टेलीग्राम पर, तो Dr. Lokesh Bali टेलीग्राम, डॉक्टर लोकेश, ये रहा देखो भारतीय लॉजिक नोट्स, ये नोट्स है, यहाँ पर आपको डाउनलोड करना है Dr. Lokesh Bali से। और ये देखो मैंने पहले ये पूरे यहाँ पर, ये देखो यहाँ पर आपको मैंने सारे नोट्स यहाँ पर लगा दिए थे। बट आपको देखो डाउनलोड आपको करना पड़ेगा, पढ़ना आपको पड़ेगा। मैंने मेरा काम कर दिया, मैंने सारे नोट्स देखो यहाँ लगा दिए। ये चीजें आपको टेलीग्राम पर मिल जाएंगी Dr. Lokesh Bali टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है। ये काम आपको करना था। क्वेश्चन नंबर 18, सही आंसर है साथियों इसका डी।
तर्कशास्त्र के भारतीय शास्त्रीय सिद्धांत के अनुसार अनुमान के संबंध में निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा सत्य है? सभी सत्य हैं, चारों चारों। यह निगमनात्मक है, यह आगमनात्मक है, इसे औपचारिक रूप से वैध होना चाहिए, इसे ऑब्जेक्टिव रूप में सत्य होना चाहिए। सही है। ये दो चार क्वेश्चन है, इनको मैं सबको नोट्सों को लगा रहा हूं। टेलीग्राम पर ये सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे। ये सारे नोट्स आपको मैं टेलीग्राम चैनल पर लगा रहा हूं, आप चिंता ना करें। आज हम भारतीय तर्कशास्त्र को समाप्त कर रहे हैं, क्योंकि मैं ये देख पा रहा था कि भारतीय तर्कशास्त्र में आप लोगों की विशेष रुचि नहीं है। मैंने ये देखा है पिछले तीन दिन से कि भारतीय तर्कशास्त्र में आप लोगों की विशेष रुचि नहीं है, बट क्वेश्चन यहां से आते जरूर हैं, इतना आप जरूर से देखो, क्वेश्चन जरूर से आते हैं, इतना यहां से मैं आपको बतला दूं। इसलिए तर्कशास्त्र में रुचि होना जरूरी है। खैर, अब हम कल पढ़ेंगे कैलेंडर, कल पढ़ेंगे कैलेंडर। ये सारे नोट्स मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर लगा दूंगा विथ आंसर। अच्छा, जो लोग कल मुझसे कह रहे थे कि सर आप सोशल मीडिया पर नहीं मिलते हैं, मैं उनको टेलीग्राम पर Dr. Lokesh Bali के नाम से मिल जाऊंगा, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर भी Dr. Lokesh Bali के नाम से मिल जाऊंगा और ट्विटर पर भी Dr. Lokesh Bali के नाम से मिल जाऊंगा। आप तो मुझे आज ही सर्च करके फॉलो कर लीजिए सब जगह, और वहां पर मुझे कॉल एसएमएस भी, ठीक है। और ये टेलीग्राम चैनल हमारा, इसको आप जरूर से ज्वाइन कर लेना। अब साथियों।